Hello guys, welcome to Gradeup. हम यहाँ पर आपके लिए एक कौन कौन लाइव आ चुका है जरा एक बार पिंग करें, थोड़ा पता भी तो चले कि कौन कौन लाइव है। हाय एवरीवन, हम यहाँ gradeup पर आपके लिए एक यूपीएससी स्पेशल की एक मैपिंग की पूरी सीरीज लेकर के आए हुए हैं, जिससे हम मैपिंग के थ्रू पूरा का पूरा geography आपको कवर अप करेंगे। एक शॉर्ट ब्रीफिंग रहेगा जिसमें सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक कवर किए जाएंगे। मैं डॉक्टर अभिषेक अजय सिंह, मेरा टीचिंग का एक्सपीरियंस यूपीएससी के लिए लगभग 12 साल का है और मैं कोशिश ये करूंगा कि जितने भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है वो सब आपको कवर किए जाएं। मैपिंग के थ्रू शॉर्ट में करेंगे, ज़्यादा कवर करेंगे, इसलिए जो है आपको ज़्यादातर सहूलियत हो जाएगी। शुरुआत हम जो आज करेंगे कॉन्टिनेंट वाइज करेंगे, एक एक कॉन्टिनेंट को उठाएंगे, उनके बारे में डिटेल करना शुरू करेंगे, एक एक कॉन्टिनेंट का डिटेल करते चले जाएंगे, उनसे क्या क्या इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, कैसे वो आते हैं, कैसे वहां से क्वेश्चंस बनते हैं, उन सबको एक ब्रीफ समरी के तहत लेके चलेंगे और ये भी देखेंगे कि इस बार के लिए किस कॉन्टिनेंट से कौन सा टॉपिक इंपॉर्टेंट है, आपको कौन कौन सी चीजें इंफेसाइज करनी है, कौन सी चीजें चर्चा में है, क्यों चर्चा में है और वहां से क्वेश्चंस कैसे बन सकते हैं, इन सबको हम जो है देखते रहेंगे। ठीक, शुरुआत करेंगे हम आज, कोशिश ये करेंगे कि तीन कॉन्टिनेंट लें। पर डे आपका लाइव सेशन चलेगा, सवा नौ से लेकर के सवा ग्यारह तक का दो घंटे का पर डे आपको कंटिन्यू लाइव सेशन दिया जाएगा। शुरुआत में हम आठ लेक्चर का प्लान कर रहे हैं, इसको हम सीरीज को आगे बढ़ाएंगे और तमाम सारी चीज़ें और भी लेकर के आएंगे आपके लिए और इन सब चीज़ों को लगातार करते रहेंगे। आपको कोई भी क्वेरी रहेगी सेशन के बाद आप उस क्वेरी को ड्रॉप करेंगे, उस क्वेरी को हम रिजॉल्व करेंगे, सारी चीज़ों को, हर एक चीज़ आपकी रिजॉल्व की जाएगी यहाँ पर और तमाम सारे चीज़ें जो है शुरू करेंगे। शुरुआत करते हैं एक एक कॉन्टिनेंट को उठा करके, छोटे कॉन्टिनेंट से शुरू करते हैं और बड़े कॉन्टिनेंट की तरफ हम धीरे धीरे कॉम्प्लिकेटेड की तरफ चलेंगे, सिंपलर से मोर कॉम्प्लिकेटेड और कॉम्प्लिकेटेड कॉम्प्लिकेटेड करते हुए जो है चीज़ों को हम रिजॉल्व कर लेंगे। क्योंकि होता क्या है, जब हम सिंपल चीज़ों को रिजॉल्व करना शुरू कर देते हैं तो चीज़ें आसान हो जाती हैं। ठीक, ठीक है, है ना। और शुरुआत करते हैं हम एंटार्क्टिक, एक कॉन्टिनेंट है जो हमारे साउथ पोलर रीजन को कवर किए हुए है, उस कॉन्टिनेंट का नाम है एंटार्क्टिक।
एंटार्क्टिक कॉन्टिनेंट को हम कवर करते हैं। पहले तो ये जानना का प्रयास करते हैं कि इसका नाम एंटार्क्टिक क्यों पड़ा। जैसे अगर हम बात करें, ये हमारा एक सपोज करें ये जो मैंने सर्कल ड्रा किया हुआ है ये हमारे अर्थ का मॉडल ग्लोब है, तो ये हमारा नॉर्थ पोलर रीजन है और ये हमारा south polar region. North polar region पर एक ओशियन है जिसका नाम है आर्कटिक ओशियन, आर्कटिक ओशियन, और ये एंटी आर्कटिक है। आर्कटिक ओशियन के एंटी में स्थित है, यानी उसके विपरीत स्थित है, इसीलिए इसको साल्ट में कहा जाता है एंटार्क्टिक। यानी एंटी ऑफ द आर्कटिक होने के कारण इस कॉन्टिनेंट का नाम क्या पड़ा, एंटार्क्टिक। अगर हम इस कॉन्टिनेंट की पोजीशनिंग को देखें और इनकी चीजों को देखें तो कैसे कैसे ये है, इसका एक मैपिंग हम ब्रीफ समरी देखते हैं। कॉन्टिनेंट की बात करें तो यहाँ कॉन्टिनेंट में ये थोड़ा डार्क कर दे रहे हैं ताकि आप लोगों को स्पष्ट दिखे। ये यहाँ का जो हिस्सा है, यहाँ पर एक जलसंधि पाई जाती है जिसका नाम ड्रेक पैसेज है, ड्रेक की जलसंधि है, ड्रेक पैसेज, ड्रेक की जलसंधि। ड्रेक की जलसंधि से ये कॉन्टिनेंट से अलग होता है। इस कॉन्टिनेंट का नाम है साउथ अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका। साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट से ये अलग हो जाता है जो ड्रेक की जलसंधि है इससे। यहीं पर एक आइलैंड पाया जाता है, यहां पर एक आइलैंड बना हुआ है, इस आइलैंड का नाम है एलिफेंटा आइलैंड। आपसे कभी-कभी ये पूछा जाता है कि एलिफेंटा आइलैंड कहां पर स्थित है, तो ये एंटार्क्टिक में स्थित है। खास बात जानिए, एलिफेंटा नाम से कई सारी चीजें, बहुत सारी चीजें बहुत अलग-अलग जगहों पर है, बहुत सारे ज्योग्राफिकल स्ट्रक्चर बहुत सारे अलग-अलग जगहों पर है। जैसे अगर हम बात करें एलिफेंटा पास की, एलिफेंटा दर्रे की अगर हम बात करें तो वह श्रीलंका में स्थित है, जो जाफना पेनिनसुला को, उसके जाफना प्रायद्वीप को उसके मेन लैंड से जोड़ता है। अगर हम बात करें एलिफेंटा प्लेटू की, एलिफेंटा पठार की बात करें तो वो नेपाल में स्थित है। अगर हम बात करें एलिफेंटा माउंटेन की, थाईलैंड में स्थित है, जो कि व्हाइट एलिफेंट के लिए भी जाना जाता है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो एलिफेंटा पीक, एलिफेंटा की जो पहाड़ी है वो मलेशिया में स्थित है और वहां पर एक स्पेसिफिक एलिफेंटा रॉक है जिसको बाहुबली टू में भी दिखाया गया। स्पेसिफिक उसका लेकर के स्ट्रक्चर क्रिएटिव किया गया, वहां से ले आकर के क्रिएटिव किया गया और इस वजह से ये नाम चर्चा में। एलिफेंटा नाम से केव भी है जो कि इंडिया में है, महाराष्ट्र में है। एलिफेंटा केव अपने तमाम सारे स्कल्पचर्स के लिए जानी जाती है। ये एलिफेंटा आइलैंड अगर आपसे पूछे तो एलिफेंटा आइलैंड कहां पर है? एंटार्क्टिक में स्थित है। एंटार्क्टिक का ये वाला हिस्सा और ये वाला हिस्सा ठंडियों में जम जाता है और गर्मी में पिघल जाता है, इसीलिए इसको कहा जाता है आइस सेल्फ, हिम छज्जा। इस वाले हिस्से को कहा जाता है रोने आइस सेल्फ, रोने हिम छज्जा। हिम छज्जे का मतलब होता है कि एक ऐसा हिम का पार्ट जो कभी फ्रीज होता है और कभी मेल्ट कर जाता है। और इस वाले हिस्से को कहा जाता है रॉस आइस सेल्फ, रॉस हिम छज्जा। अगर हम बात करें इसके सराउंडिंग्स की तो यहाँ पर बहुत सारे ओशियंस और सीज हैं। जैसे यहाँ पर एक ओशियन है, इसका नाम है अटलांटिक ओशियन। अटलांटिक ओशियन यहाँ पर है, अटलांटिक महासागर। यहाँ पर जो हिस्सा है इसका अटलांटिक ओशियन का, इसको एक स्पेसिफिक नाम दिया जाता है, वेडल सी कहा जाता है, वेडल सागर कहा जाता है। इस वाले हिस्से का नाम पैसिफिक ओशियन है, प्रशांत महासागर का हिस्सा यहां पर आकर के इससे लगता है पैसिफिक ओशियन, प्रशांत महासागर का हिस्सा है। प्रशांत महासागर के इस वाले हिस्से को यहां पर एक स्पेसिफिक टर्म दिया जाता है। इसे एक व्यक्ति जो कि यहां पर सबसे पहले पहुंचे थे, रसिया के थे, फेबियन बेलिंगहुसेन, उन्हीं के नाम पर इसे कहा जाता है बालिंग हाउसेन सी। इसे बालिंग हाउसेन सागर कहा जाता है, बालिंग हाउसेन सी, बालिंग हाउसेन सागर कहा जाता है। इस वाले हिस्से को कहा जाता है अमुंडसेन सी, अमुंडसेन सागर, अमुंडसेन सी, अमुंडसेन सागर कहा जाता है। यहां पर रॉस सी है, रॉस सागर है, और यहां पर इंडियन ओशन है, हिंद महासागर है। यानी अगर हम बात करें तो ये mainly Indian Ocean, Atlantic Ocean और पैसिफिक ओशियन से ये घिरा हुआ है। ये जो पूरा का पूरा आपका कॉन्टिनेंट है। इसमें एक माउंटेन रेंज है जो इसको बीच से डिवाइड कर देती है, ईस्टर्न एंड वेस्टर्न पार्ट में डिवाइड कर देती है, और ये माउंटेन रेंज पूरे के पूरे हिस्से में अंटार्कटिक के फैली हुई है। इसका एक्चुअल नेम, इसकी एक पहाड़ी है उसके नाम पर रखा गया है, क्वीन माड माउंटेन रेंज। इसकी पहाड़ी है, उस पहाड़ी के नाम पर इसका नाम रखा गया है Queen Maud mountain range, Queen Maud पर्वत श्रृंखला। लेकिन चूंकि ये अंटार्कटिक को दो भागों में बांट देती है, इस वाले पार्ट को कहा जाता है लेसर अंटार्कटिक, लघु अंटार्कटिक, लेसर अंटार्कटिक, लघु अंटार्कटिक, और इस वाले पार्ट को कहा जाता है ग्रेटर अंटार्कटिक।
दीर्घ अंटार्कटिक। इसीलिए इस माउंटेन रेंज को एक स्पेसिफिक टर्म दिया जाता है, trans Antarctic mountain range, trans Antarctic पर्वत श्रृंखला। ट्रांस का मतलब होता है पार कर जाने वाली। ट्रांस एंटार्क्टिक माउंटेन रेंज, इसे ट्रांस एंटार्क्टिक पर्वत श्रृंखला भी कहा जाता है। यहां पर एक माउंटेन रेंज और इंपॉर्टेंट है। ये माउंटेन रेंज पूरी की पूरी यहां से यहां तक फैली हुई है और इस पर इस की सबसे ऊंची पीक है। यहां पर इसकी सबसे ऊंची पीक है, इसका नाम है Vinson Massif. Vinson Massif, Vinson Massif की जो हाइट है वो 5140 मीटर है। 5140 मीटर इसकी हाइट है। यहाँ इस वाले हिस्से पर भी एक माउंटेन रेंज है जिसका नाम इंग्लैंड के राजकुमार चार्ल्स के नाम पर बाद में इसका किया गया। इसका नाम है Prince Charles mountain range. Prince Charles mountain range में एक चीज खास इंपॉर्टेंट है, इस पर एक ग्लेशियर पाया जाता है जो दुनिया का सबसे बड़ा ग्लेशियर है। यहां पर एक ग्लेशियर है, इस ग्लेशियर का नाम है लैम्बर्ट ग्लेशियर। इस वाले हिस्से पर एक ग्लेशियर है, इस ग्लेशियर का नाम है Lambert glacier. Lambert glacier, Lambert glacier ये दुनिया का सबसे बड़ा ग्लेशियर है जो कि प्रिंस चार्ल्स माउंटेन रेंज पर पाया जाता है। यहां साउथ पोल है हमारा, दक्षिणी ध्रुव है। यहां पर नॉर्वे के अमुंडसेन सबसे पहले पहुंचे थे, इसीलिए इसका नाम, जब यहां पर यूएसए ने अपना रिसर्च स्टेशन बनाया, अनुसंधान केंद्र बनाया, तो अपना रिसर्च स्टेशन का नाम उनके सम्मान में उसने रखा अमुंडसेन स्कॉट। ये यूएसए का रिसर्च स्टेशन है, जबकि अमुंडसेन रहने वाले थे नॉर्वे के। यहां एक रसिया का रिसर्च स्टेशन है जिसका नाम है वॉस्टॉक। वॉस्टॉक रिसर्च स्टेशन इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि पृथ्वी का सबसे कम टेम्परेचर यहीं पर रिकॉर्ड किया गया। ये जो पृथ्वी का सबसे कम टेम्परेचर रिकॉर्ड किया गया वो यहां पर रिकॉर्ड किया गया। वॉस्टॉक रसिया का रिसर्च स्टेशन है। ये minus one twenty eight point five degree Fahrenheit ये टेम्परेचर जो रिकॉर्ड किया गया वॉस्टॉक का यहां पर। इसके अलावा अगर हम बात करें तो यहां एक पर्टिकुलर वोल्केनो भी है जो कि एक्टिव वोल्केनो है। इस रॉस आइस शेल्फ के ऊपर एक वोल्केनो है, ये एक्टिव वोल्केनो है, सक्रिय ज्वालामुखी है। एक्टिव वोल्केनो का मतलब ये नहीं होता है कि उससे लगातार लावा बाहर निकल रहा है। एक्टिव वोल्केनो का मतलब होता है कि पिछले सौ सालों के दौरान वो कभी भी एक्सप्लोड किया हो, कभी भी उसमें विस्फोट हुआ, उससे बाहर निकला हो, तो वो जो है एक्टिव वोल्केनो की कैटेगरी में आता है। अगर सौ सालों से ज़्यादा समय से वो एक्सप्लोड नहीं किया है लेकिन उसमें अंदर हलचल हो रही है, कभी भी फट सकता है, तो उसे डॉर्मेंट वोल्केनो कहते हैं, सुषुप्त ज्वालामुखी कहते हैं। यानी कहने का मतलब है कि कुंभकर्ण टाइप का आप समझ सकते हैं, उसमें अंदर हलचल कर रहा है, वो कभी भी एक्सप्लोड कर सकता है। और फिर जब हम बात करते हैं तो एक होता है एक्सटिंक्ट वोल्केनो, मृत ज्वालामुखी, यानी वो सौ से ज्यादा समय, सौ से ज्यादा सालों से वो फटा नहीं है, लेकिन वो कभी भी फट सकता है वाली सिचुएशन में भी नहीं बचा हुआ है। कारण यह कि उसमें अंदर हलचल नहीं हो रही है, यानी जो वोल्केनिक एक्टिविटीज हैं उसकी वो समाप्त हो चुकी है, इसीलिए उसको मृत कहा जाता है, क्योंकि मृत में कोई हलचल होती नहीं है। ये जो वोल्केनो है इसका नाम है इराबस, माउंट इराबस नाम है इसका। और ये वोल्केनो जो है एक्टिव की कैटेगरी में रखा जाता है, यानी सौ सालों के दौरान ये फटा हुआ है। ठीक, अगर हम बात करें तो ये पूरा का पूरा स्ट्रक्चर, यहाँ पर बहुत सारे रिसर्च स्टेशन बनाए गए। एक्चुअल में अगर हम अंटार्कटिक की बात करें तो अंटार्कटिक के विषय में बताने के लिए सबसे पहले 1834 में हमें यह पता चला कि ये कॉन्टिनेंट है, 1834 में जाकर के ये पता चला। फिर इसको लेकर के तमाम सारी रिसर्च होनी शुरू हुई, चीजें होनी शुरू हुई। इस पर सबसे पहले इसके बारे में ऑथेंटिक सूचना किसी ने दी तो अमन सेन ने दी। अमन सेन की सूचना के बाद पूरी दुनिया को ये जानकारी मिली कि नहीं, ये कोई एक पर्टिकुलर कॉन्टिनेंट है, नहीं तो इसके पहले तक इसको कोई जानता नहीं था। 1906 में जब ये यहाँ पर पहुंचे और तमाम सारी चीज़ों को उन्होंने देखा और उसके बारे में बताया, उसका एक रिसर्च पेपर उन्होंने पब्लिश कराया और फिर पूरी दुनिया को इसके बारे में जानकारी हुई। जब हम चीज़ें देखें तो चीज़ों को एक एक करके यहाँ से देखना शुरू करते हैं। यहाँ पर जो सबसे पहले पहुंचने वाले व्यक्ति थे वो थे फेबियन बेलिंगहॉसेन ससेन, उनका नाम था फेबियन बेलिंगहॉसेन ससेन, फेबियन बेलिंगहॉसेन ससेन, ये रसिया के थे। फेबियन बेलिंगहॉसेन ससेन ये रसिया के रहने वाले थे और इन्हीं के नाम पर जो है जिस जहाज से ये पहुंचे थे उस जहाज का नाम था वोस्टॉक। चूंकि उस जहाज का नाम था वोस्टॉक तो ये उसी जहाज के नाम पर यह रिसर्च स्टेशन बनाया रसिया ने सम्मान देने के लिए फेबियन बेलिंगहॉसेन ससेन को। अगर हम भारतीयों की बात करें तो भारतीयों में यहाँ पर सबसे पहले डॉक्टर रामचरण पहुंचे। डॉक्टर रामचरण यहाँ पर पहुंचने वाले सबसे पहले भारतीय थे। आप लोग पेन और कॉपी ले लीजिए, जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं उनको नोट डाउन करते रहिए। यहाँ पर पहुंचने वाले पहले भारतीय थे डॉक्टर रामचरण। आप इसको ऐसे भी याद कर सकते हैं, थोड़ा सा लिंकअप अगर करें तो रामचरण के चरण सबसे पहले यहाँ पर पड़े। आप अगर लिंकअप करें तो रामचरण के चरण सबसे पहले यहाँ पर पड़े, ऐसे भी करके याद कर सकते हैं इसको। यहाँ अगर हम बात करें तो साउथ पोल पर पहुंचने वाले व्यक्तियों में अगर हम बात करें तो सबसे पहले नॉर्वे के अमुंडसेन पहुंचे। अमुंडसेन नॉर्वे के हैं, ये सबसे पहले यहाँ पर साउथ पोल पर पहुंचे। साउथ पोल पर पहुंचने वाले पहले भारतीय दो थे, एक तो थे रसिक रविंद्र, रसिक रविंद्र और दूसरे थे डॉक्टर गिरिराज सिरोही, डॉक्टर गिरिराज सिरोही। ये दोनों लोग यहाँ पर सबसे पहले पहुंचने वाले जो है साउथ पोल पर पहुंचने वाले भारतीयों में थे। अगर दोनों नाम आ जाए तो हम रसिक रविंद्र को लगाते हैं, चूंकि रसिक रविंद्र ये इस परियोजना के डायरेक्टर थे और इस वजह से जो है इनको लगाया जाता है। अगर दोनों नाम एक साथ आ जाते हैं तो पूछा जाता है कि अक्सर लोग ये पूछते हैं कि जो वहाँ पर चीज़ें जो होती हैं वो कैसे चीज़ों को हम करें, रसिक रविंद्र को लगाएं या डॉक्टर गिरिराज सिरोही को लगाएं, तो रसिक रविंद्र को लगाया जाता है जब दोनों ऑप्शन आ जाते हैं तो। ठीक है, अब चीज़ों को थोड़ा सा आगे बढ़ करके देखते हैं कि क्या-क्या चीज़ें इंडिया के लिहाज से इम्पोर्टेंट है। हमने यहाँ पर अपना पहला जो मिशन था वो 1981 में हमने रवाना किया, 1981 में रवाना किया, यहाँ से 1981 में रवाना किया। और जो मिशन हमने भेजा था साउथ अफ्रीका की एक जगह है केप टाउन, वहां से भेजा था। केप टाउन से ये मिशन चला और एंटार्क्टिक के लिए रवाना हुआ। लेकिन यहाँ तक जब ये पहुंचा तो हमने 1982 में यहाँ पर काम शुरू किया। यानी अगर आपसे ये पूछा जाए कि हमने एंटार्क्टिक के लिए अभियान कब भेजा, देन आंसर होगा 1981, 1981 में। कहाँ से भेजा? केप टाउन से। लेकिन जब हमने वहां पर काम शुरू किया, रिसर्च स्टेशन बनाए, अपने अपनी चीजों को बनाया, तो वो 1982 का ईयर था। और अगर आपसे ये पूछा जाए कि भारत ने अपना पहला रिसर्च स्टेशन कब स्टेबल किया, तो वो 1982 में स्टेबल किया, 1982 में स्टेबल किया। आंसर दोनों समझ में आए कि नहीं आए आप लोगों को? प्लीज कमेंट करके बताइए कि दोनों चीजें आपको समझ में आई या नहीं आई। इन दोनों में आंसर बाइफर्केट करना समझ में आया या नहीं आया।
भारत ने जो अपने रिसर्च स्टेशन बनाए उनके नामों की अगर हम बात करें तो पहला रिसर्च स्टेशन उसने बनाया जिसका नाम रखा उसने दक्षिण गंगोत्री। दक्षिण गंगोत्री ये नाम रखा। इसके बगल में फिर हमने ये रिसर्च स्टेशन 1982 में बनाया गया, उन्नीस सौ बयासी में बनाया गया। बाद में हमने फिर यहाँ पर 1992 में एक रिसर्च स्टेशन बनाया, इसी के बगल में, इसका नाम रखा गया मैत्री। मैत्री रिसर्च स्टेशन को 1992 में बनाया गया, उन्नीस सौ बानवे में बनाया गया। बाद में हमने 2007 में एक और रिसर्च स्टेशन बनाया जिसे नाम दिया गया भारती। भारती रिसर्च स्टेशन बनाया गया 2007 में, 2007 में बनाया गया। यानी ये तीन रिसर्च स्टेशन हमने बनाए, दक्षिण गंगोत्री, मैत्री और भारती। इन तीनों रिसर्च स्टेशन की बात करें तो इस समय जो कार्यरत रिसर्च स्टेशन है वो भारती है। कारण था कि दक्षिण गंगोत्री रिसर्च स्टेशन ये इंदिरा माउंटेन के ऊपर बना हुआ था, एक एवलांश के तहत ये नष्ट हो गया, एवलांश के तहत नष्ट हुआ। मैत्री रिसर्च स्टेशन स्वालबर्ग की पहाड़ियों के पास बना हुआ था, स्वालबर्ग की पहाड़ियों में भी सेम कहानी हुई, एवलांश के कारण इस पर थोड़ा काम करना कठिन हो गया, मौसम थोड़ा जटिल होता चला गया। फिर भारतीय रिसर्च स्टेशन बनाया गया 2007 में, जो है नॉर्वे के सहयोग से ये भारतीय रिसर्च स्टेशन हमारा बनाया गया। इस समय जो कार्यरत रिसर्च स्टेशन है भारती। खास बात जानिए, यहाँ पर जो चीज़ें हैं, जिन चीज़ों की अगर हम बात करें और उनको अगर हम लेकर के चले कि कैसे कैसे काम करने के सिनारियो है। यहाँ पर काम करने के लिए जाते समय यहाँ पर चूंकि कोई मेडिकल फैसिलिटी प्रॉपरली अवेलेबल नहीं है, इसलिए कोई भी व्यक्ति यहाँ पर काम करने जाता है तो उसको दो चीज़ें अपने बॉडी से रिमूव करानी पड़ती। पहला तो अपेंडिक्स रिमूव कराना पड़ता है ताकि उसको जो है मेडिकली जो है कोई प्रॉब्लम नहीं आ जाए, क्योंकि जब टेम्परेचर लो होता है तो हमारा जो अपेंडिक्स होता है ना वो थोड़ा सा बस्ट होने के चांसेस रहते हैं, इसलिए अपेंडिक्स निकलवा देना पड़ता है। दूसरी चीज़, यहाँ पर आपके दांत चाहे सलामत हों चाहे वो ख़राब हों, आपको पूरा का पूरा दांत निकलवाना पड़ता है ताकि जो है चीज़ें जो है सही रहे। यहाँ पर दांतों को निकलवा करके लोग जो वर्क करते हैं उनके लिए टहलने घूमने के लिए वो प्रॉपर मेडिसिन लेकर के तमाम सारी चीज़ों को लेकर के जाते रहते हैं। लेकिन अगर आप वर्क सिनारियो के लिए जा रहे हैं, काफ़ी टाइम वहाँ पर रुकने के लिए जा रहे हैं, तो इन चीज़ों के लिए आपको पूरा का पूरा आपका जो गम्स है उसको पूरा निकलवाना, सारे टीथ निकलवाने पड़ते हैं और तब यहाँ पर आकर के आप काम कर सकते हैं। यहाँ पर काम करने के लिए सिनारियो की अगर हम बात करें तो शुरुआती दौर में हुआ क्या कि 12 देश मिल करके, 12 देश इकट्ठा हुए और उन देशों ने इस पर रिसर्च करने के लिए उन्नीस सौ चौवन में एक काम शुरू किया। प्रॉपर तरीके से बात 1950 से शुरू हुई, लेकिन उसको टाइमिंग लेते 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 उन्नीस सौ चौवन आ गया। यानी अगर हम बात करें तो प्रॉपर वे में जब इस पर काम शुरू हुआ तो उन्नीस सौ चौवन में शुरू हुआ। और इन उन्नीस सौ चौवन में काम करने के बाद ये धीरे धीरे कंट्रीज की संख्या बढ़ती चली गई, बढ़ती चली गई। इस समय टोटल के टोटल 48 कंट्रीज इस जो ट्रीटी हुई अंटार्कटिक पे काम करने को लेकर के उसमें शामिल हुए। और इस ट्रीटी के तहत जो है तमाम सारी चीज़ें की गई। आ, उनकी जो चीज़ें थी, सिनारियो थी, जो चीज़ें आगे बढ़ी, कैसे कैसे काम किया गया, उन सारी चीज़ों को इस पर काम कराया गया। अगर हम बात करें तो इन सारी चीज़ों को लेते हुए अगर देखें कि कैसे कैसे क्या क्या चीज़ें हुई और किस तरीके से चीज़ें होती हैं, यहाँ पर एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात, दो चीज़ें और हैं, उनको भी जान लीजिए। यहाँ पर एक अभी जो है मैर्डो नाम की कंपनी ने यहाँ पर एक एटीएम भी लगाया हुआ है। मैर्डो नाम की कंपनी ने यहाँ पर एक एटीएम भी लगाया हुआ है। यानी एक बड़ा इंटरेस्टिंग बात है कि अंटार्कटिक पर भी एक एटीएम मौजूद है। कहने का मतलब है कि आप कैश के लिए वहाँ पर भी जो कैशलेस सुविधाएं, कैश सुविधाएं जो बातें चल रही हैं आजकल कि कैशलेस होना चाहिए, कैश होना चाहिए, इन सारी चीज़ों को लेकर के भी वहाँ पर सुविधाएं अवेलेबल कराएगी। हालांकि इस पर रहने के लिए बात करें तो चीज़ों को रहने बड़ा ही, सर्वाइव करना बड़ा ही मुश्किल टास्क है यहाँ पर। इन चीज़ों को लेकर के देखें तो इसके बहुत सारी चीज़ें यहाँ से अब क्वेश्चंस कैसे पुटअप किए जाते हैं। पहला तो इसके नाम को लेकर के क्वेश्चन पुटअप किए जाते हैं। ये तो इसके बारे में एक मैंने आउट ब्रीफिंग दिया आपको, इसके नाम के बारे में क्या क्या चीज़ें हैं ज़रा उनको हम देख लेते हैं कि कैसे कैसे इसके नाम पड़े हुए और क्यों नाम पड़े हुए हैं। इसको हम वाइट कॉन्टिनेंट कहते हैं। वाइट कॉन्टिनेंट इसलिए कहते हैं क्योंकि ये पूरा का पूरा कॉन्टिनेंट बर्फ का बना हुआ है, बर्फ का बना हुआ है इसलिए इसको वाइट कॉन्टिनेंट कहते हैं, क्योंकि बर्फ का कलर जनरली क्या होता है, वाइट कलर का होता है, इसलिए इसको वाइट कॉन्टिनेंट कहा जाता है। अगर हम बात करें तो ये इसको एक और नाम से जाना जाता है, मूविंग कॉन्टिनेंट। मूविंग का मतलब होता है गतिशील महाद्वीप। कहने का मतलब है कि अगर हम बात करें तो ये ठंडी में बड़ा हो जाता है और गर्मी में क्या होता है, श्रिंक कर जाता है, छोटा हो जाता है, क्योंकि बर्फ वगैरह जो आइस सेल्फ वगैरह होते हैं वो पिघल जाते हैं, इसीलिए इसको एक नाम से और जाना जाता है, मूविंग कॉन्टिनेंट, गतिशील महाद्वीप के नाम से जाना जाता है। ये हाईएस्ट कॉन्टिनेंट भी कहा जाता है, सबसे ऊंचा महाद्वीप कहा जाता है। ऐसा इसलिए कहा जाता है क्योंकि बर्फ की एक विशेषता होती है। बर्फ के विशेषता की अगर हम बात करें तो बर्फ क्या होता है कि जैसे अगर आप किसी भी बर्फ के टुकड़े को किसी पानी में डालें या कहीं पर रखें तो बर्फ की एक खास विशेषता होती है, जितना वो ऊपर होता है उसका नाइन टाइम नीचे होता है, नौ गुना नीचे होता है। और इसी वजह से बर्फ की इसी विशेषता की वजह से इसको हाईएस्ट कॉन्टिनेंट कहा जाता है, सबसे ऊंचा महाद्वीप कहा जाता है। यानी जितना ऊपर है उसका नौ गुना करीब नीचे है। बहुत ही बड़ा ये जो है चीज माना जाता है कि कॉन्टिनेंट जो है बहुत ऊंचाई तक स्थित है।
और ये पृथ्वी के बहुत सारे जो है फ्रेश वाटर को एक्यूमुलेट किए हुए कहा जाता है कि टोटल अगर हम फ्रेश वाटर की बात करें तो लगभग 70 परसेंट फ्रेश वाटर यहीं पर फ्रीज हुआ पड़ा हुआ है। तो हाईएस्ट फ्रेश वाटर एक्यूमुलेट करने वाला कॉन्टिनेंट भी है ये, सबसे बड़ा जो है फ्रेश वाटर का एरिया भी है ये। अगर आपसे ये पूछा जाए कि सबसे ज़्यादा फ्रेश वाटर किस कॉन्टिनेंट पर पाया जाता है तो भी आंसर आपका क्या होगा, एंटार्क्टिक होगा। एंटार्क्टिक पर सबसे ज़्यादा फ्रेश वाटर पाए जाते हैं। अगर एक और चीज़ की, ये पूरा का पूरा कोल्ड डेजर्ट है और कभी-कभी क्वेश्चन आपसे ये पूछा जाता है कि वर्ल्ड लार्जेस्ट डेजर्ट, विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल कौन सा है। जनरली क्या करते हैं कि जब वर्ल्ड लार्जेस्ट डेजर्ट की अगर हम बात करें तो जनरली आप लोग आंसर लगा देते हैं सहारा डेजर्ट, लेकिन वो डेजर्ट पूछ रहा है, कोल्ड या हार्ड डेजर्ट में बाइफर्केशन किया नहीं है उसने। और अगर सिर्फ डेजर्ट पूछे, कोल्ड या हार्ड डेजर्ट नहीं पूछे, तो आप आंसर सहारा नहीं लगाएंगे अगर आपको ऑप्शन में एंटार्क्टिक दिखे तो। अगर ऑप्शन में एंटार्क्टिक दिखेगा तो आंसर एंटार्क्टिक होगा, क्योंकि ये पूरा का पूरा कॉन्टिनेंट डेजर्ट है। डेजर्ट का शाब्दिक अर्थ मरुस्थल नहीं होता है, निर्जन होता है, और ये निर्जन महाद्वीप है, इसीलिए इसको जो है कहा जाता है वर्ल्ड लार्जेस्ट डेजर्ट, विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल भी कहा जाता है। यानी अगर आपसे डेजर्ट पूछा जाए तो प्लीज आप उसको वर्ल्ड लार्जेस्ट डेजर्ट पूछे, और ऑप्शन में अगर आपको एंटार्क्टिक दिखे तो वहां पर आप सहारा टच नहीं करेंगे, आंसर आप लगाएंगे एंटार्क्टिक, क्योंकि वो कोल्ड या हार्ड डेजर्ट में बाइफर्केशन करके नहीं पूछ रहा है। ठीक, समझ में आया नहीं है ये चीज? प्लीज कमेंट करके बताएं। सृष्टि जी, जो आपने सहारा डाला हुआ है, एक्चुअल में वर्ल्ड लार्जेस्ट डेजर्ट की अगर हम बात करते हैं तो वो सहारा नहीं होता है, वो जो है वहां पर कोल्ड और हार्ड डेजर्ट का बाइफर्केशन नहीं है, इस वजह से जो है हम एंटार्क्टिक को लगाते हैं, क्योंकि डेजर्ट का मतलब निर्जन है, निर्जन यानी जहां कोई रहे नहीं, मरुस्थल नहीं है, उसका शाब्दिक अर्थ जैसा जनरली बता दिया गया है। आ, एक आकाश जी, जो आपने पूछा एटीएम क्यों लगाया गया, एक्चुअली क्या होता है कि जनरली वहाँ पर चीज़ों के लिए भी ज़रूरत पड़ती है और इस वजह से एटीएम लगाया गया। लोगों को जो जनरल रिक्वायरमेंट होती है, कभी-कभी वहाँ पर एक खास बात की जो मर्डो हैं इन्होंने वहाँ पर बार बनाया और इस वजह से एटीएम की ज़रूरत पड़ी, चूँकि वाइन वगैरह की ज़रूरत पड़ी। और सर्वाइव करने के लिए कोई ज़रूरी नहीं है, बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि ये सारी चीज़ें होनी चाहिए, ऐसा बिल्कुल नहीं है। तो समझ में आया कि नहीं आया? आ, रवि टोपनो जी, सहारा को हम जब अफ्रीका को पढ़ेंगे तो वहां पर हम ये क्लियर करेंगे कि सहारा कौन सा डेजर्ट होगा, ठीक है। सहारा को हम वहां पर क्लियर करेंगे। आज अफ्रीका को भी हम उठाएंगे और कोशिश करेंगे कि वहां पर आपका वो जो आपने अभी क्वेश्चन क्वेरी किया है वो वहां पर आपके आंसर क्लियर हो जाए। देखते हैं आगे क्वेश्चन कैसे बनते। ये कोल्ड है तो यहाँ पर हमेशा ठंडी पड़ती है, ठंडी पड़ेगी तो यहाँ पर जो कोल्ड ब्लडेड एनिमल है वो पाए नहीं जाएंगे। कारण क्या है कि वो ठंडी में सो जाते हैं, हाइबरनेशन को सो करते हैं। हाइबरनेशन को सो करेंगे इसका मतलब ठंडी में सो जाएंगे। ठंडी में सो जाएंगे तो फिर यहाँ पर क्या, हमेशा ठंडी पड़ती है, हमेशा ठंडी पड़ती है तो सोए रहेंगे। इसी कारण से यहाँ पर रेप्टाइल्स जो सरीसृप हैं, जो कि हाइबरनेशन को शो करने वाले हैं, जैसे सांप, छिपकली, ये सब यहाँ पर नहीं पाए जाते। स्नेक, लिजर्ड्स या रेप्टाइल्स की जितनी भी वैरायटी हैं, सरीसृप की जितनी भी वैरायटीज हैं, वो सब यहाँ पर नहीं पाई जाती हैं। इसीलिए इसको एक और नाम से जाना जाता है, कॉन्टिनेंट विदाउट रेप्टाइल्स कहा जाता है, सरीसृप विहीन महाद्वीप कहा जाता है। इसको कॉन्टिनेंट विदाउट रेप्टाइल्स, सरीसृप विहीन महाद्वीप कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पर जो रेप्टाइल्स हैं वो सर्वाइव नहीं कर पाते। एक बड़ा ही इंटरेस्टिंग फैक्ट है कि तिलचट्टा वो यहाँ पर सर्वाइव कर जाता है। तिलचट्टा एक ऐसा चीज है, कॉकरोच एक ऐसा चीज है जो कि पृथ्वी पर हर जगह पाया जाता है, यहाँ पर भी है। और तिलचट्टे का जो अवशेष अभी मिला है वो काफी ज्यादा जो है चर्चा में रहा है, क्योंकि उसके अंदर से जो है एक अंबर, अंबर का मतलब जिसमें डीएनए हमारा सेव रहे, उससे एक अंबर निकला जिससे हमें जो है प्राचीन काल का एक पूरा का पूरा अवशेष मिला और डीएनए की चीजों को करने की बात मिली। ये तमाम जो फैक्ट्स थे इसके बारे में। अगर कोई क्वेरीज हो तो आप पूछिए। Yes, I will interpret each and everything in both medium. Whatever your medium is, don't bother about medium. Lakshram ji, don't bother about medium. I interpret each and everything in a bilingual fashion. Whatever your medium is, don't bother about medium. I will summarize that in a particular medium too. If you have query, then put uh, on your queries here. Uh, one interesting fact is uh, that कि यहाँ पर छः महीने का दिन होता है, छः महीने की रात होती है और तमाम सारी चीज़ें। एक्चुअल में होता क्या है कि जब जो हमारा सन है वो नदर्न हेमिस्फीयर में होता है तो उसकी किरणें सदर्न हेमिस्फीयर के पोलर रीजन में नहीं पहुंच पाती हैं।
और सदर्न रीजन के पोलर रीजन में नहीं पहुंच पाने के कारण यहाँ पर काफी समय तक रात रहती है। और सेम कहानी नदर्न हेमिस्फीयर में होती है, आर्कटिक वाले रीजन में होती है कि छह महीने का दिन और छह महीने की रात होती है। यहाँ के जानवरों की अगर हम बात करें कि कौन-कौन से एनिमल्स पाए जाते हैं, क्या-क्या चीज़ें पाई जाती हैं, उनकी अगर हम बात करें तो चीज़ों को अगर हम देखें कि कैसे कैसे एनिमल्स हैं यहाँ पर, कौन-कौन से एनिमल्स हैं, तो उनके बारे में अक्सर क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं। यहाँ पर एक एनिमल पाया जाता है सील। सील, इसको सी काउ भी कहा जाता है, समुद्री गाय कहा जाता है, क्योंकि इसका चेहरा जो है वो गाय जैसा है। जनरली फोटो में देखने पर तो चूहे जैसा लगता है, बट साइंटिफिकली वो माना जाता है कि वो गाय जैसा है, इसीलिए सील को एक कॉमन टर्म के नाम से भी जानते हैं, सी काउ के नाम से जानते हैं, समुद्री गाय के नाम से जानते हैं। और इसके अलावा एक और एनिमल है यहाँ पर वॉलरस। वॉलरस भी एक मैमल्स है, इसमें हाथी जैसे दो दांत बाहर निकले होते हैं, उसको दोनों किनारों पर दो दांत बाहर निकले रहते हैं, हाथी जैसे दांत होते हैं, और वॉलरस को इसीलिए सी एलिफेंट के नाम से जाना जाता है, समुद्री हाथी के नाम से जाना जाता है। ठीक, समझ में आया, इसको समुद्री हाथी के नाम से जाना जाता है। यहां पर एक और चीज पाई जाती है पेंगुइन, आपने सुना होगा पेंगुइन। पेंगुइन की तमाम सारी वैरायटीज हैं, अलग-अलग जगहों पर पाई जाती है पेंगुइन। पेंगुइन को वॉकिंग फिश कहा जाता है, चलने वाली मछली कहा जाता है। एक्चुअली क्या कि वो चलती हुई दिखती है और मैमल्स है तो वॉकिंग फिश कहा जाता है। एक बड़ा इंटरेस्टिंग फैक्ट, यहाँ पर पोलर बियर नहीं पाया जाता है। जनरली एक बार सीडीएस में क्वेश्चंस आस्क पुटअप किया गया था आप लोगों से कि why polar bear don't eat penguin, question put up किया गया था, why polar bear don't eat penguin. Can anybody answer this questions? Why polar bear don't eat penguin? ध्रुवी भालू पेंगुइन को क्यों नहीं खाता है? Why polar bear don't eat penguin? ध्रुवी भालू पेंगुइन को क्यों नहीं खाता है? Can anybody answer it please? बिल्कुल सद्दाम जी, चूंकि बहुत सारे फैक्ट्स को समराइज करना है तो डार्क लिखेंगे, थोड़ा लार्ज लिखने में दिक्कत क्या है, मैं उसको इंफेसाइज कर दे रहा हूं। जब मैं इंफेसाइज जहां पर कर रहा हूं उस पर्टिकुलर पॉइंट पर मेरे फिंगर को देखेंगे आप तो वो आपको स्पष्ट हो जाएगा। ठीक, बिल्कुल बिल्कुल। आ, नहीं नहीं, नॉर्थ पोल पर पेंगुइन नहीं रहता है, नॉर्थ पोल पर जो है आपका पोलर बियर रहता है। ठीक है, नॉर्थ पोल पर आपका पोलर बियर रहता है, साउथ पोल पर पेंगुइन पाया जाता है, दोनों डिफरेंट रीजन पर पाए जाते हैं और इस वजह से ऐसा होता है। बिल्कुल बिल्कुल। एक बार शार्ट समरी ले लेते हैं इसकी पूरी की पूरी, कैसे कैसे चीजें हैं, क्या क्या चीजें हैं, इन सबको एक शार्ट समरी के रूप में ले लेते हैं। हाँ, खास बात, अर्जेंटीना ने यहाँ पर एक बड़ा धमाका किया अपना रुतबा बढ़ाने के लिए। अर्जेंटीना ने एक प्रेग्नेंट लेडी को यहाँ पर भेजा और उनकी एक संतान हुई जिनका नाम काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, एमिली पाल्मा। एमिली पाल्मा ये यहां पर जन्म लेने वाली पहली मनुष्य हैं और पहली महिला भी आप बोल सकते हैं। ये अर्जेंटीना ने जो है यहां पर अपने अधिकार को जो है सुनिश्चित करने के लिए, अपने अधिकार को सुनिश्चित करने के लिए जो है यहां पर एमिली पाल्मा को जो है उनकी मदर को भेजा जब वो थी, और एमिली पाल्मा का जन्म यहाँ हुआ। यानी अगर आपसे ये पूछा जाए कि अंटार्कटिक पर जन्म लेने वाले पहले जो है इंसान की बात की जाए तो एमिली पाल्मा है, एमिली पाल्मा। एक और चीज यहां पर हम डिस्कस कर लें, फिर उसको हम समराइज करते हैं। यहां पर एक विशेष घटना होती है मैग्नेटिक फ्लक्स को लेकर के, चुंबकीय जो ज्योति है यहाँ की, जो एटमॉस्फेयर है, यहाँ पर आसमान जो होता है वो रंग बिरंगा होता है। आसमान रंग बिरंगा होने के कारण उसको एक स्पेसिफिक टर्म दिया जाता है, अरोरा कहा जाता है। जो अरोरा का कॉन्सेप्ट है, अगर हम बात करें कि अरोरा, जो अरोरा का कॉन्सेप्ट है वो एक्चुअली क्या है कि ये मैग्नेटिक फ्लक्स है जो कि ओवर द एटमॉस्फेयर दिखता है, उसमें रंग बिरंगा आसमान दिखता है। पृथ्वी पर घटने वाली सबसे खूबसूरत घटना मानी जाती है ये अरोरा। इसके नॉर्थ पोलर रीजन पर भी दिखती है और साउथ पोलर रीजन पर दिखती है। जो साउथ पोलर रीजन यानी अंटार्कटिक के ऊपर दिखती है इसको हम कहते हैं अरोरा ऑस्ट्रेलिस, और जो नॉर्थ पोलर रीजन पर दिखती है उसे नाम दिया जाता है अरोरा बोरियोलिस। इसको आप अगर इंटरनेट पर सर्च करके देखें तो इसके फिगर वगैरह आपको दिख जाएंगे। रंग बिरंगा आसमान होता है और अरोरा जो है ये सन रेज जो आती हैं उनकी जो पराबैंगनी किरणें हैं वो यहाँ पर लगातार जो है इंपैक्ट डालती रहती है, उसके कारण जो है मैग्नेटिक फ्लक्स बनता है, आसमान रंग बिरंगा दिखाई देने लगता है और इसी को अरोरा कहा जाता है। ठीक है, और यहाँ अब समराइज करने का टाइम आ गया, इस पूरे के पूरे कॉन्टिनेंट को एक समरी देते हैं आपको, ब्रीफ समरी, और साथ ही जुड़े हुए कुछ एक फैक्ट और बताते हैं। अगर हम बात करें ये पूरा का पूरा कॉन्टिनेंट अंटार्कटिक एक हमारे साउथ पोलर रीजन को कवर किए हुए है और साउथ पोलर रीजन को कवर करने वाला एक कॉन्टिनेंट, इसका नाम एंटार्क्टिक इसलिए है क्योंकि आर्कटिक रीजन के अपोजिट है। यानी कहने का मतलब है कि it is it's situated just anti to the Arctic Ocean, therefore it is known as Antarctic. Now uh, we have a look uh, the round of uh, that particular continent. Here is a Drake Passage by which uh, it uh, separated from South America continent. Uh, questions will ask there that uh, ki by which passage Antarctic separated from South America, then your answer will be Drake Passage, Drake Jal Sandhi, your answer will be. Here is Elephanta Island. Uh, I will told you the whole story of Elephanta Island. You can repeat the videos and uh, <coughs> you can summarize the story all of all about uh, Elephanta Island and what was the its uh, importance. Here Pacific Ocean and the part of the Pacific Ocean is Bellingshausen Sea. Fabian Bellingshausen was the first person. Uh, he is citizen of Russia. Fabian Bellingshausen Sassen was the first person who reached at Antarctic. Here Atlantic Ocean, Weddell Sea, Ross Sea. Uh, Ross Sea is a very important for UPSC aspirants as well as uh, CDS aspirants, because uh, United Nations proposed to form a biosphere reserve here. Here uh, United Nations proposed to form a biosphere reserve. जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र को बनाने की बात की जा रही है। मरीन बायोस्फीयर रिजर्व है ये, और ये दुनिया का सबसे बड़ा बायोस्फीयर रिजर्व होगा, सबसे बड़ा जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र होगा। समझ में आया कि नहीं आया यह पूरा का पूरा सिस्टम? एक और चीज की यहाँ पर जाने के लिए जनरल में फ्लाइट फैसिलिटी अवेलेबल है कि नहीं है, एक क्वेश्चन कभी-कभी ये पूछा जा सकता है, हालांकि अभी तक नहीं पूछा गया है, लेकिन इसके पूछे जाने की संभावना इसलिए है क्योंकि अभी कुछ दिनों पहले जो है तस्मानिया के होबार्ट, Australia का एक आइलैंड्स यूनियन टेरिटरी है, आइलैंड नुमा तस्मानिया, तस्मानिया के होबार्ट शहर से यहाँ Australia का ही एक रिसर्च स्टेशन है केसी, केसी रिसर्च स्टेशन तक आते समय एक फ्लाइट एक्सीडेंट हो गया और इस वजह से केसी रिसर्च स्टेशन Australia का इंपॉर्टेंट बन सकता है। यानी दो चीजें प्रेजेंट में इंपॉर्टेंट आपको दिख रही हैं, एक केसी रिसर्च स्टेशन, दूसरा आपका रॉस सी, ये प्रेजेंट में इंपॉर्टेंट है क्योंकि रॉस सी में बनाया गया है बायोस्फीयर रिजर्व, और केसी यहाँ होबार्ट से केसी तक आते समय एक फ्लाइट दुर्घटना हुई। ठीक, समझ में आया क्या नहीं आया ये पूरा का पूरा? भारत ने यहाँ पर तीन रिसर्च स्टेशन बनाए, मैंने पहले ही बताया, दक्षिण गंगोत्री, मैत्री, भारती, ये पूरा का पूरा दुनिया का सबसे बड़ा ग्लेशियर है Lambert glacier, Prince Charles mountain range के ऊपर स्थित है। ये ट्रांस एंटार्क्टिक या क्वीन माड माउंटेन रेंज इसे दो भागों में बाइफर्केट कर देती है, ग्रेटर एंटार्क्टिक और लेसर एंटार्क्टिक, दीर्घ अंटार्कटिक और लघु अंटार्कटिक में इसको बांट देती है। ये पूरा का पूरा आपका summary, whole summary about Antarctic, एक पूरा का पूरा कॉन्टिनेंट, इसको एक शॉर्ट समरी के रूप में मैंने लेने का प्रयास किया कि कैसे कैसे क्वेश्चंस बनेंगे, कैसी कैसे चीज़ें बनेंगी, वो सारी चीज़ें मैंने लेने का प्रयास किया यहाँ पर। आ, कोई क्वेरीज हो तो please put on comment, if you have any queries please put on those queries in comment. अगला कॉन्टिनेंट जिसकी समरी हम उठाने वाले हैं, उस कॉन्टिनेंट को आप जनरली Australia के नाम से जानते हैं, बट कंप्लीट Australia continent की अगर हम बात करें, जो हम इन जनरल वे में Australia continent बोल देते हैं, कंप्लीट Australia continent की बात करें तो कंप्लीट Australia continent में 22 कंट्रीज है, 22 देश हैं। 22 देश और 22 देशों को मिला करके एक स्पेसिफिक टर्म दिया जाता है, उस टर्म का नाम है ओसेनिया। यानी कंप्लीट Australia continent को हम किस नाम से जानते हैं? ओसेनिया के नाम से जानते हैं। और ओसेनिया में कुल कितनी कंट्री शामिल हैं? 22 कंट्री शामिल हैं, 22 देश शामिल हैं। नोट्स दीपक जी, नोट्स कैसे करेंगे इसको? बार बार आप रिपीट करेंगे चीजों को तो एक बार दो बार देखेंगे, ये आपके लिए लाइव अवेलेबल रहेगा। एक बार दो बार देखेंगे तो आपको चीजें आ जाएंगी। पेन और पेपर लेकर के बैठना पड़ेगा और फिर इसको आप बड़े आराम से कर ले जाएंगे। एक दो बार आपको मैप को देखना पड़ेगा पूरा का पूरा, हम इसकी शॉर्ट समरी फिर लेते रहेंगे। ठीक, ट्वेंटी टू कंट्रीज इसके बारे में सबसे पहले जिसने बताया उस व्यक्ति का नाम था कैप्टन कुक। कैप्टन कुक ने सबसे पहले इसके बारे में बताया, इस कॉन्टिनेंट के बारे में बताया और इसीलिए पूछा जाता है कि ओसेनिया की खोज किसने की, आंसर होता है आपका कैप्टन कुक। कैप्टन कुक जिस एरिया में पहुंचे उस एरिया का नाम था न्यूजीलैंड। न्यूजीलैंड वाले एरिया में कैप्टन कुक पहुंचे, यानी कैप्टन कुक ने बेसिकली Australia देश की खोज नहीं की, किसकी खोज की? न्यूजीलैंड की खोज की। ओसेनिया में भी न्यूजीलैंड में वो पहुंचे और न्यूजीलैंड को भी आपको ओसेनिया में पढ़ना है। अगर हम बात करें कि कैसे कैसे न्यूजीलैंड का स्ट्रक्चर है, न्यूजीलैंड और Australia ये दो जो है कंट्री को हम यहाँ से उठाते हैं, 22 कंट्री में से दो कंट्री उठाएंगे और उनको उठा करके हम कवर अप लेंगे। जैसे न्यूजीलैंड की अगर हम बात करें तो एक स्ट्रक्चर लेकर के न्यूजीलैंड का हम देखते हैं, तो इसमें जो मेन स्ट्रक्चर है न्यूजीलैंड का वो नॉर्थ न्यूजीलैंड, उत्तरी न्यूजीलैंड, साउथ न्यूजीलैंड, दक्षिणी न्यूजीलैंड और स्टीवर्ट आइलैंड, स्टीवर्ट द्वीप, ये मेन इसके बाइफर्केशन है। यानी ये हमारा नॉर्थ न्यूजीलैंड, उत्तरी न्यूजीलैंड है, ये साउथ न्यूजीलैंड, दक्षिणी न्यूजीलैंड और ये स्टीवर्ट आइलैंड, स्टीवर्ट द्वीप। ये न्यूजीलैंड के तीन मेजर पार्ट हैं। नॉर्थ न्यूजीलैंड और साउथ न्यूजीलैंड के बीच में एक स्ट्रेट पाया जाता है, एक जलसंधि पाई जाती है, इसको कैप्टन कुक के नाम पर कुक स्ट्रेट कहा जाता है, कुक की जलसंधि कहा जाता है। जो साउथ न्यूजीलैंड है और स्टीवर्ट आइलैंड है, इसके बीच में जो वाटर बॉडी पाई जाती है, जो जलसंधि पाई जाती है, इसे फोवेक्स स्ट्रेट कहा जाता है, फोवेक्स की जलसंधि कहा जाता है, फोवेक्स स्ट्रेट, फोवेक्स की जलसंधि कहा जाता है। यानी अगर आपसे ये पूछा जाए कि उत्तरी न्यूजीलैंड और दक्षिणी न्यूजीलैंड के बीच में कौन सी जलसंधि है, आंसर होगा कुक स्ट्रेट, कुक की जलसंधि। और दक्षिणी न्यूजीलैंड और स्टीवर्ट द्वीप के बीच में कौन सी जलसंधि पाई जाती है, तो आंसर होगा फोवेक्स स्ट्रेट, फोवेक्स की जलसंधि। ठीक, ये यहाँ के मैदानों के बारे में पूछा जाता है। जो नॉर्थ न्यूजीलैंड का ये वाला हिस्सा, यहाँ पर एक प्लेन पाया जाता है, इसको कहा जाता है तारानाकी प्लेन, तारानाकी का मैदान, तारानाकी प्लेन, तारानाकी का मैदान कहा जाता है। और जो साउथ न्यूजीलैंड का ये वाला हिस्सा है, यहाँ पर जो प्लेन पाया जाता है, इसको कहा जाता है कैंटरबरी प्लेन, कैंटरबरी का मैदान, इसको कहा जाता है कैंटरबरी प्लेन, कैंटरबरी का मैदान।
कैंटरबरी प्लेन, कैंटरबरी का मैदान। ठीक, यहां से यहां तक एक माउंटेन रेंज फैली हुई है पूरे के पूरे साउथ न्यूजीलैंड में। इसको कहा जाता है सदर्न आल्प्स, दक्षिणी Alps, southern Alps mountain range, दक्षिणी आल्प्स पर्वत श्रृंखला कहा जाता है, सदर्न आल्प्स माउंटेन रेंज कहा जाता है। खास बात जानिए, जो आल्प्स पर्वत श्रृंखला है वो आपकी यूरोप में है और जो सदर्न आल्प्स है वो यहां न्यूजीलैंड में है। ठीक, यहां पर एक लेक है, इस पर्टिकुलर एरिया में एक लेक पाई जाती है, इस पूरे के पूरे कंट्री की सबसे बड़ी लेक है, इसका नाम है लेक टाउपो। यानी अगर आपसे ये पूछा जाए कि न्यूजीलैंड की सबसे बड़ी लेक कौन सी है तो आंसर होगा लेक टाउपो। न्यूजीलैंड के अगर हम शहरों की बात करें तो यहां पर एक शहर है इसका ऑकलैंड, यहां वेलिंगटन, इसकी जो राजधानी है वेलिंगटन वो दुनिया की सबसे दक्षिणी राजधानी मानी जाती है। इसकी राजधानी जो वेलिंगटन है, चूंकि यहाँ पर स्पेस कम पड़ रहा है इसलिए यहाँ लिख दे रहे हैं ताकि आप लोगों को समझने में आसानी रहे। वेलिंगटन, ये जो वेलिंगटन है इसकी राजधानी, ये southern most capital of the world है, विश्व की सबसे दक्षिणी राजधानी मानी जाती है। इससे दक्षिण में कोई राजधानी शहर नहीं है किसी भी कंट्री का। यानी अगर आपसे ये पूछा जाए southern most capital of the world तो आंसर क्या होगा? वेलिंगटन। एक खास बात न्यूजीलैंड के बारे में कुछ चीजें जान लीजिए। न्यूजीलैंड का जो एरिया है, जो क्षेत्रफल है न्यूजीलैंड का, वो approximately equal to the Britain है, ब्रिटेन के लगभग बराबर है, इसीलिए इसको ब्रिटेन ऑफ साउथ कहा जाता है, दक्षिण का ब्रिटेन कहा जाता है। यानी अगर आपसे ये पूछा जाए कि ब्रिटेन ऑफ साउथ क्यों कहा जाता है, तो क्योंकि इसका एरिया जो है वो ब्रिटेन के लगभग बराबर है, इसीलिए इसको ब्रिटेन ऑफ साउथ कहा जाता है। यहाँ के मूल निवासियों को यहाँ के एक पक्षी के नाम से जाना जाता है जो कि आजकल विलुप्त हो चुका है, माओरी, माओरी नाम से जाना जाता है। यहाँ के ओरिजिनल सिटीजन्स को, मूल निवासियों को किस नाम से जाना जाता है? माओरी के नाम से जाना जाता है। यहाँ ये जो दोनों प्लेन हैं, तारानाकी और कैंटरबरी की ये जो दोनों प्लेन हैं, जो दोनों मैदान हैं, नॉर्दर्न, जो नॉर्दर्न पार्ट का प्लेन तारानाकी प्लेन और जो सदर्न पार्ट का कैंटरबरी प्लेन है, ये दोनों के दोनों प्लेन व्हीट प्रोडक्शन, गेहूं उत्पादन और मैरिनो शिप के लिए जाने जाते हैं, मैरिनो भेड़ों के लिए जाने जाते हैं। मैरिनो भेड़ें एक्चुअल में ऑस्ट्रेलियन Continents में बहुतायत पाई जाती हैं, लेकिन ये ऑस्ट्रेलियन ओरिजिन की शिप नहीं है, ऑस्ट्रेलियाई मूल की भेड़ें नहीं हैं। यानी अगर आपसे ये पूछा जाए कि मेरिनो भेड़ें ओरिजिनली कहाँ की हैं, कोई बता सकता है आप में से कि आ, ये जो मेरिनो शिप है ओरिजिनली किस कंट्री से बिलोंग करती हैं, किस कॉन्टिनेंट से बिलोंग करती हैं? Please comment on that, I will discuss it after few minute.
Merino sheep, merino भेड़े वो ओरिजिनली किस कंट्री से बिलोंग करती हैं? To which country merino sheeps belongs originally? Are the merino sheeps are native of? नहीं सोमेंद्र जी, नॉर्थ अमेरिका से नहीं, ये स्पेन से बिलोंग करती हैं। एक्चुअली स्पेन की हैं ये, मेनली जो है ये स्पेन से बिलोंग करती हैं। यानी अगर आपसे ये पूछा जाए कि नेटिव कहाँ की हैं तो स्पेन की हैं, लेकिन मैरिनो वूल के प्रोडक्शन में नंबर वन पर Australia है और टोटल, हालांकि टोटल वूल के प्रोडक्शन में, कुल ऊन के उत्पादन में नंबर वन पर चाइना है। यानी अगर आपसे प्रश्न पूछा जाए कि टोटल वूल के प्रोडक्शन में नंबर वन पर कौन, तो आंसर हो जाएगा चाइना। मैरिनो वूल के प्रोडक्शन में नंबर वन पर कौन, आंसर Australia. और ओरिजिनली मैरिनो शिप कहाँ की हैं, तो वो कहाँ से हैं, स्पेन से बिलोंग करती हैं। क्वेश्चन यहाँ से इस तरीके से पुटअप होते हैं। और न्यूजीलैंड की अगर हम बात करें तो न्यूजीलैंड के जो प्लेयर्स हैं उनके एक स्पेसिफिक पक्षी है यहाँ पर कीवी, नॉन फ्लाइंग बर्ड है, न उड़ने वाला पक्षी है कीवी। कीवी के नाम पर यहाँ के प्लेयर्स को कीवी कहा दिया जाता है। इसीलिए जनरली आप लोग जो है कंफ्यूज कर जाते हैं जब भी ये प्रश्न पूछता है कि न्यूजीलैंड के मूल निवासियों के क्या कहा जाता है, ओरिजिनल सिटीजन्स ऑफ न्यूजीलैंड अगर बोला जाता है तो आप लोग जनरली कीवी लगा देते हैं। कीवी मत लगाइएगा, माओरी कहा जाता है, यहाँ के मूल निवासियों को माओरी कहा जाता है। ठीक, न्यूजीलैंड से जो बेसिक चीज़ें जो पूछी जाने वाली थी वो मैंने आपको कवर अप लिया। यहाँ की एक पीक है वो आपसे पूछी जाती है, जिसका यहाँ की हाईएस्ट पीक है, इसका नाम है माउंट कुक। इसे स्थानीय भाषा में ओरांगी के नाम से जाना जाता है। ओरांगी, ये टर्म को याद रखिएगा, ये टर्म जो है आपको एशिया में भी मिलेगा। एशिया का लार्जेस्ट स्लम कराची का ओरांगी एक बस्ती है, वो लार्जेस्ट स्लम मलिन बस्ती के रूप में जो है वो बहुत तेजी से पॉपुलर हुआ है और एशिया का इस समय लार्जेस्ट स्लम बन चुका है ओरांगी। इंडिया के लार्जेस्ट स्लम की अगर हम बात करें तो धारावी है और धारावी के रिकॉर्ड को ओरांगी ने ब्रेक किया, एशिया का लार्जेस्ट स्लम बना। हालांकि दुनिया का जो सबसे बड़ा स्लम है, दुनिया का जो largest slum of the world की अगर हम बात करें तो मैक्सिको सिटी का एक पर्टिकुलर एरिया है जिसका नाम है नेजा चाल्को इट्जा। नेजा चाल्को इट्जा, इसे जो है मैक्सिको सिटी का एक एरिया है नेजा चाल्को इट्जा, ये दुनिया का लार्जेस्ट स्लम है, मलिन बस्ती एरिया है, झुग्गी बस्ती एरिया है। ठीक है, ये आपका पूरा का पूरा एक शॉर्ट ब्रीफिंग जो है न्यूजीलैंड के बारे में। आ, आप में से किसी को क्रिकेट में लेकर के रुचि है क्या? न्यूजीलैंड क्रिकेट के लिए जाना जाता है। अपने न्यूजीलैंड के खिलाड़ी रहे, उन्होंने एज ए कैप्टन डेब्यू किया और एज ए कैप्टन ही रिटायर हुए। उनकी शर्त ही यही थी कि वो तब तक देश के लिए खेलेंगे जब तक कि कैप्टन उनको बनाए रखा जाए। तो एज ए कैप्टन डेब्यू करने वाले और एज ए कैप्टन ही अपना कैरियर इंड करने वाले और दुनिया के इकलौते खिलाड़ी हैं। आ, क्या आप बता सकते हैं उनका नाम क्या है? आ, एक हिंट दे देता हूँ, मार्टिन क्रो ने जब संन्यास लिया था, रिचर्ड हेडली और मार्टिन क्रो वाले युग के बाद वो आए हुए थे और बड़ा ही नाम थे। नॉर्थ न्यूजीलैंड की जो है टीम में थे, बाद में वो जो है साउथ न्यूजीलैंड की टीम से खेले, साउथ न्यूजीलैंड के कैप्टन भी रहे और फिर जो है उन्होंने उनको बुलाया गया तो उन्होंने शर्त रखी कि हमें जब कैप्टन बनाया जाएगा तो हम देश के लिए खेलेंगे और इसलिए जो है उनको बनाया गया कैप्टन। हालांकि उनका रिकॉर्ड अच्छा रहा बट उनकी किस्मत खराब रही। न्यूजीलैंड जितने मैचों में उन्होंने आठ मैचों में कैप्टनसी की और आठ के आठों मैच हार गया। नहीं दीपक जी, फ्लेमिंग नहीं, आ, ली जर्मोन नाम है उनका, ली जर्मोन, ठीक, स्टीफन फ्लेमिंग नहीं, ली जर्मोन। ली जर्मोन एक ऐसे खिलाड़ी थे जो कि कुछ मैचों के लिए कैप्टन बने और जैसे ही उनको कैप्टनसी से हटाया गया उन्होंने संन्यास ले लिया। ठीक है, Australia की बात करें तो Australia का जो है पहले नाम था टेरा इनकॉग्निटा। Australia देश की बात करें तो इसका पहले नाम था टेरा इनकॉग्निटा। टेरा इनकॉग्निटा के नाम से Australia को जाना जाता था। बाद में इसको Australia नाम दिया फ्लिंडर्स ने। फ्लिंडर्स इंग्लैंड के बड़े सेनापतियों में शामिल किए जाते हैं और फ्लिंडर्स ने इसे Australia नाम दिया। Australia देश को Australia नाम अगर आपसे ये पूछा जाए तो फ्लिंडर्स ने दिया। यानी अगर आपसे ये पूछा जाए कि Australia को प्राचीन नाम क्या था, टेरा इनकॉग्निटा था, इसे Australia नाम किसने दिया, फ्लिंडर्स ने दिया। Australia के बारे में सबसे पहले बताया तस्मान ने, और तस्मान जिस जगह पर पहुंचे उस आइलैंड को आजकल तस्मानिया के नाम से जाना जाता है। क्योंकि वो आइलैंड था, वहां पर ये सबसे पहले पहुंचे। आइलैंड नुमा एरिया है इसका, यूनियन टेरिटरी तस्मान तस्मानिया, वहां पर ये पहुंचे और मेनलैंड की खोज इन्होंने नहीं की। यानी अगर आपसे ये पूछा जाए कि Australia की खोज किसने की तो तस्मान आंसर होगा। नाम किसने दिया, फ्लिंडर्स ने दिया। प्राचीन नाम क्या था, टेरा इनकॉग्निटा था।
Australia के मेनलैंड के बारे में पता लगाया गिब्सन ने, यानी Australia की मुख्य भूमि की खोज किसने की? अगर आपसे पूछा जाए who discovered the mainland of Australia, Australia के मुख्य भूमि की खोज किसने की, तो आंसर आपका होगा गिब्सन ने की थी। ठीक, गिब्सन ये व्यक्ति थे जो कि Australia के मेनलैंड के ऊपर पहुंचे और इसीलिए Australia की मुख्य भूमि का खोजकर्ता इन्हें माना जाता है। यहाँ के मूल निवासियों को एबोरिजिनल कहा जाता है। एबोरिजिनल, एबोरिजिनल यह रिजियोनल वर्ड यूज किया जाता है। जनरली रीजनल से थोड़ा सा अलग है इनका प्रोनाउंसिएशन, एबोरिजिनल वर्ड यूज किया जाता है यहाँ के मूल निवासियों के लिए। जनरली आप लोग कॉमनली बोल देते हैं कंगारू, कंगारू यहाँ का जानवर है, यहाँ के मूल निवासी नहीं है। ठीक, yes Lucky ji, there is a Murdo power station two, बिल्कुल सही आपने कहा, अंटार्कटिक पर एक पावर स्टेशन भी है, मर्डो पावर स्टेशन, उन्हीं के नाम पर एटीएम भी है, मर्डो पावर स्टेशन भी है। आ, सही कहा आपने, Murdo power station, Murdo ATM भी उन्हीं के नाम पर बनाया गया और मर्डो के नाम पर एक बार भी वहाँ पर स्टेबल किया गया। तो पावर स्टेशन है, बार है, एटीएम है। चूँकि करंट में जो चर्चा में है, जो पावर स्टेशन बनाया गया था वो बहुत पहले बना दिया गया था, अभी जो बनाया गया है वो ये जो चीज़ें हैं करंट में जो चर्चा में था वो एटीएम था, इसलिए हमने जो है एटीएम को एम्फेसाइज किया। ठीक, Australia की बात करें तो Australia का अगर हम मैपिंग देखें तो Australia का ये वाला हिस्सा केप यार्क पेनिनसुला कहलाता है, केप यार्क प्रायद्वीप कहलाता है। Australia देखिए, किसी भी कॉन्टिनेंट का मैपिंग बड़ा इजी होता है, अगर उसको आप स्टेप बाय स्टेप करते चलेंगे तो चीज़ें आपको लोकेशन वाइज याद रहेंगी। चीज़ों को लोकेशन वाइज याद करने में फिर आपको दिक्कत नहीं आएगी। उनकी लोकेशंस को अगर एक दो बार आप अपने दिमाग में फीड कर लें तो फिर याद करने में प्रॉब्लम्स खत्म हो जाती हैं। यानी एक रफ डायग्राम लेकर के देखें तो Australia कुछ ऐसा दिखता है। ये हमारा Australia continent, Australia महाद्वीप। अगर हम देखें Australia महाद्वीप को तो क्या-क्या चीज़ें यहाँ पर हैं। यहाँ पर इस वाले हिस्से में एक जलसंधि पाई जाती है, इसका नाम है टॉरेस स्ट्रेट, टॉरेस की जलसंधि, इसको कहा जाता है टॉरेस स्ट्रेट, टॉरेस की जलसंधि। टॉरेस स्ट्रेट से एक देश अलग होता है Australia के मेनलैंड से, इसका नाम है Papua New Guinea.
पापुआ न्यू गिनी ये देश इससे टॉरेस की जल संधि से अलग हो जाता है। टॉरेस स्ट्रेट से जो अलग होने वाला कंट्री है वो पापुआ न्यू गिनी है। Australia महाद्वीप के ही हिस्सा माना जाता है, यानी अगर आपको एक्चुअल टर्म में बताएं तो ओसेनिया का हिस्सा है ये, और ओसेनिया का हिस्सा पापुआ न्यू गिनी ये अलग होता है किससे? टॉरेस स्ट्रेट से, टॉरेस की जल संधि से। यहाँ पर एक जल संधि पाई जाती है, इसका नाम है बास स्ट्रेट, बास की जल संधि, बास स्ट्रेट, बास की जल संधि। और बास की जल संधि से ये इसका तस्मानिया नाम का यूनियन टेरिटरी अलग होता है। एक यूनियन टेरिटरी है इसका तस्मानिया, जो कि बास स्ट्रेट से अलग होता है, बास की जल संधि से अलग होता है। ठीक, तस्मानिया यूनियन टेरिटरी इसका बास स्ट्रेट से अलग होता है। यहाँ अगर हम बात करें तो माउंटेन रेंजेस की बात करें और इसके चारों तरफ के सी की बात करें और चीज़ों की बात करें तो उनको देख लेते हैं। यहाँ पर कोरल रीफ, प्रवाल भित्तियों यानी कोरल रीफ से बनी हुई एक संरचना पाई जाती है। कोरल रीफ एक सिलेंट्रेटा फाइलम के जंतु हैं। सिलेंट्रेटा फाइलम के जंतुओं की स्केल्टन से कैल्शियम कार्बोनेट का बना हुआ स्केल्टन यहाँ पर लाखों सालों से एक्यूमुलेट हुआ और उससे बनी हुई एक संरचना पाई जाती है। कोरल रीफ की बनी हुई संरचना है जिसका नाम है Great Barrier Reef. Great Barrier Reef ये सिलेंट्रेटा फाइलम के जंतु कोरल रीफ्स यानी प्रवाल भित्तियों, कॉमन में इनको मूंगा चट्टाने भी कहते हैं, उनके कंकालों से बनी हुई ये संरचना है। It is the only living structure visible from space and moon. अगर आपसे ये पूछा जाए the only living structure visible from space and moon, then it is Great Barrier Reef, यानी अंतरिक्ष और चंद्रमा से दिखाई देने वाली इकलौती जीवित संरचना की बात की जाए तो वो ग्रेट बैरियर रीफ होगा। यहाँ के माउंटेन रेंजेस की बात करें, पर्वत श्रेणियों की बात करें तो यहाँ से यहाँ तक एक माउंटेन रेंज फैला हुआ है। ये दुनिया का चौथा सबसे बड़ा mountain range, Great Dividing mountain range, Great Dividing पर्वत श्रृंखला है। Great Dividing mountain range is world fourth longest mountain range है, दुनिया की चौथी सबसे बड़ी पर्वत श्रृंखला है ग्रेट डिवाइडिंग माउंटेन रेंज। इसी पर यहाँ पर इस कंट्री का सबसे हाईएस्ट पीक है, इसी ग्रेट डिवाइडिंग माउंटेन रेंज का हिस्सा है, इसका नाम है कोशी उसको। कोशी उसको ट्रिपल टू एट मीटर, बाईस सौ अट्ठाईस मीटर इसकी हाइट है, जो ग्रेट डिवाइडिंग माउंटेन रेंज का हिस्सा है, कोशी उसको। ठीक, समझ में आया ये सारी चीजें? यहाँ पर एक माउंटेन रेंज है, इसका नाम है फ्लिंडर्स माउंटेन रेंज। फ्लिंडर्स वही व्यक्ति जिन्होंने Australia नाम दिया। एक माउंटेन रेंज यहाँ पर है, इसका नाम साल्विन माउंटेन रेंज है, साल्विन पर्वत श्रृंखला। एक मेन माउंटेन रेंज की बात करें तो एक माउंटेन रेंज यहाँ पर है, इसका नाम है हैमर्सले माउंटेन रेंज, हैमर्सले पर्वत श्रृंखला, हैमर्सले माउंटेन रेंज, हैमर्सले पर्वत श्रृंखला। तीन माउंटेन रेंज यहाँ है, एक के पीछे एक के पीछे एक है ऐसे। इन तीनों की बात करें तो एक का नाम है हर्शेल माउंटेन रेंज, हर्शेल पर्वत श्रृंखला। एक का नाम विक्टोरिया माउंटेन रेंज, विक्टोरिया पर्वत श्रृंखला, और एक का नाम डार्लिंग माउंटेन रेंज, डार्लिंग पर्वत श्रृंखला। हर्शेल, विक्टोरिया और डार्लिंग माउंटेन रेंज यहाँ पर हैं, हर्शेल, विक्टोरिया और डार्लिंग माउंटेन रेंज। क्रमशः आगे से पीछे की तरफ। यहाँ अगर हम बात करें तो एक माउंटेन रेंज है इस तरीके से फैला हुआ है, इसका नाम है मैकडोनल्ड माउंटेन रेंज, मैकडोनाल्ड नहीं, मैकडोनल्ड, मैकडोनल्ड माउंटेन रेंज है। और एक नीचे की तरफ माउंटेन रेंज फैला हुआ है, इसका नाम है मसग्रेव माउंटेन रेंज, मसग्रेव पर्वत श्रृंखला। ये मेन माउंटेन रेंज है। यहाँ पर अगर हम बात करें तो जो मैकडोनल्ड और मसग्रेव माउंटेन रेंज है, मैकडोनल्ड और मसग्रेव की पर्वत श्रेणियां हैं, ये दोनों की दोनों यूरेनियम प्रोडक्शंस के लिए जानी जाती हैं, यूरेनियम के उत्पादन के लिए जानी जाती हैं। और एक खास बात कि Australia also has a world largest uranium reserve. Australia also has a world largest uranium reserve. यानी अगर आपसे ये पूछा जाए कि दुनिया में सबसे ज्यादा यूरेनियम का भंडारण रिजर्व कहां पर है, भंडारण कहां पर है, तो वो है Australia में। और इसकी दो पर्वत श्रेणियां मैकडोनल्ड और मसग्रेव, ये दोनों यूरेनियम के निक्षेपों के लिए जानी जाती हैं, एक्युमुलेशंस ऑफ द यूरेनियम के लिए जानी जाती हैं। हालांकि प्रोडक्शन में नंबर वन पर कनाडा है और एक्सपोर्ट में नंबर वन पर यूरेनियम के कजाकिस्तान है। भारत में कुछ जगहें हैं जहां से यूरेनियम मिलता है। Can you put on those cities in your comment where the uranium found in India? Uranium Bharat में कहाँ कहाँ पाया जाता है उसको हम बाद में बताएंगे। प्लीज़ आप लोग इस पर कमेंट करें, उसका आंसर हम देते हैं और आगे की चीज़ों को देखते हैं। यहाँ इसका जो मैक्सिमम हिस्सा है, अधिकांश हिस्से की अगर हम बात करें इसके, तो इसका अधिकांश हिस्सा वो डेजर्ट है और यहाँ पर ढेर सारे डेजर्ट फैले हुए हैं। जैसे यहाँ से यहाँ तक एक डेजर्ट फैला हुआ है। इस डेजर्ट की अगर हम बात करें तो इसका नाम ग्रेट सैंडी डेजर्ट है, ग्रेट सैंडी मरुस्थल, ग्रेट सैंडी डेजर्ट। यहाँ एक डेजर्ट फैला हुआ है, इसका नाम है गिब्सन डेजर्ट, गिब्सन का मरुस्थल।
गिब्सन डेजर्ट, गिब्सन का मरुस्थल। एक डेजर्ट यहाँ पर इस वाले हिस्से में फैला हुआ है, इसका नाम है ग्रेट विक्टोरिया डेजर्ट, महान विक्टोरिया का मरुस्थल, ग्रेट विक्टोरिया डेजर्ट। एक डेजर्ट यहाँ से यहाँ तक फैला हुआ है, इसका नाम है तनामी डेजर्ट, तनामी का मरुस्थल। एक डेजर्ट यहाँ पर है, इसका नाम है सिम्पसन डेजर्ट, सिम्पसन का मरुस्थल। एक डेजर्ट यहाँ पर है, इसका नाम है Stuart Stony desert, Stuart Stony desert, Stuart का पथरीला मरुस्थल, पठारी मरुस्थल है स्टुअर्ट स्टोनी डेजर्ट। ये यहाँ के डेजर्ट हो गए, यहाँ के मरुस्थल हो गए। Australia का मैक्सिमम हिस्सा वो डेजर्ट में है, इसीलिए Australia को लैंड ऑफ थर्स्ट कहा जाता है, प्यासी भूमि का देश कहा जाता है। नहीं, मोनाजाइट सैंड से थोरियम मिलता है, यूरेनियम नहीं। केरला का जो मोनाजाइट सैंड है उससे थोरियम मिलता है, यूरेनियम नहीं। Nice try but wrong answer है, दोबारा से प्रयास करिए बासु जी, आप आंसर दीजिए जी। यहाँ के जो डेजर्ट हैं, जैसे पृथ्वी पर डेजर्ट की अगर हम बात करें तो डेजर्ट उन एरियाज में है जहां पर हाई प्रेशर बेल्ट बनता है। इन कॉमन टर्म में बात करें तो पृथ्वी पर हाई प्रेशर बेल्ट का मतलब है कि पानी ठंडा होगा, यानी जहां जहां पर कोल्ड करंट होंगी, कोल्ड ओशियानिक करंट होंगी, ठंडी समुद्री धाराएं होंगी, वहां वहां पर डेजर्ट होगा। क्योंकि कोल्ड करंट है तो पानी क्या होगा, ठंडा होगा, ठंडा पानी होगा, कोल्ड वाटर है तो वेपोराइजेशन नहीं होगा, वेपोराइजेशन नहीं होगा तो क्लाउड फॉर्मेशन नहीं होगा, क्लाउड फॉर्मेशन नहीं होगा तो शावर नहीं होगा, शावर नहीं होगा तो एरिया क्या होगा, धीरे धीरे डेजर्ट में कन्वर्ट हो जाएगा। ठीक है, हाँ ठीक। आह, जादूगोड़ा झारखंड के अलावे भी है बासु जी, इसीलिए मैंने आपसे पूछा। यूरेनियम जादूगोड़ा झारखंड आपने आंसर दिया था, उसके अलावे भी आंध्र प्रदेश और यूपी की भी जगह है, दो जगह और भी हैं जहां से यूरेनियम मिलता है, उनको आप बताइए जी। आ, इसीलिए पृथ्वी पर जहां पर अगर हम बात करें, पृथ्वी पर जहां जहां कोल्ड करंट है हर उस जगह पर आपको डेजर्ट मिलेगा। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि जहां जहां डेजर्ट होगा वहां वहां कोल्ड करंट होगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। यानी कहने का मतलब है कि डेजर्ट बनने के तमाम सारे कारणों में से एक कारण कोल्ड करंट का मौजूद रहना है, लेकिन ये कतई जरूरी नहीं है कि जहां पर डेजर्ट हो वहां पर कोल्ड करंट हो। ठीक, यहाँ के प्लेटूज की बात करते हैं, पठारों की बात करते हैं, तो कुछ पठार इंपॉर्टेंट है क्योंकि टेबल लैंड टाइप के हैं, समतल भूमि टाइप के हैं, बिल्कुल समतल है। यहाँ पर एक पठार पाया जाता है और टेबल लैंड टाइप का है, इसका नाम है बकलैंड टेबल लैंड, बकलैंड की समतल भूमि।
बकलैंड टेबल लैंड, बकलैंड की समतल भूमि। एक समतल पठार बिल्कुल यहां पर है, इसका नाम है बार्कली टेबल लैंड, बार्कली की समतल भूमि, बार्कली टेबल लैंड, बार्कली की समतल भूमि। एक पठार यहां पर है, इसका नाम है आर्नहेम लैंड, आर्नहेम भूमि। और एक पठार यहां पर है इस वाले एरिया में, इसका नाम है किम्बरले प्लेटू, किम्बरले का पठार, किम्बरले प्लेटू, किम्बरले का पठार। खास बात ध्यान रखिएगा, किम्बरले का पठार यहां पर है, लेकिन किम्बरले प्लेस वो साउथ अफ्रीका में है, ठीक। किम्बरले प्लेस जो है वो साउथ अफ्रीका में है, ठीक। किम्बरले का पठार यहां पर है, प्लेटू यहां पर है, लेकिन अगर किम्बरले प्लेस की बात करें तो वो साउथ अफ्रीका में है। ये यहाँ के प्लेटूज हो गए, पठार हो गए। आते हैं यहाँ के लेक्स को देखते हैं। यहाँ पर एक पर्टिकुलर लेक है, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है यूपीएससी के और सीडीएस के लिहाज से इस लेक का इंपॉर्टेंस है, क्योंकि एक मेन लाइन है ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन, जो पृथ्वी पर कुछ मेन लाइनें हैं जैसे Tropic of Cancer, Tropic of Equator और Tropic of Capricorn, Arctic Circle और एंटार्क्टिक सर्कल, ये मेन लाइनें हैं। इसमें से एक मेन लाइन है ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन, मकर वृत्त है, वो जो है इस पूरे के पूरे लेक को बिल्कुल बीच से कट कर देता है और इसीलिए इस लेक का भी नाम भी रखा गया है डिसअपॉइंटमेंट लेक। बड़ा ही इंटरेस्टिंग सा चीज है ये, इसको बीच से डिसअपॉइंट कर देती है ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन, इसीलिए इसका नाम है डिसअपॉइंटमेंट लेक। यहाँ इस पर्टिकुलर एरिया में एक लेक पाई जाती है, इसका नाम है आयर लेक, आयर झील। It the deepest point of Australia, ये Australia का सबसे निचला बिंदु भी है, सबसे निचली भूमि है Australia की आयर लेक। यहाँ के अगर हम रिवर्स की बात करें तो ये जो ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन है ऐसे गुजरती हुई आगे की तरफ निकल आई है और यहाँ ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन पर एक रिवर है जो इसको चार बार कट कर देती है। इस रिवर का नाम है Fitzroy, F I T Z R O Y, Fitzroy river. यानी अगर आपसे ये पूछा जाए कि कौन सी नदी ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन को चार बार कट करती है, आंसर क्या होगा? फिट्जरॉय। यूपीएससी में असर्शन एंड रीजनिंग को लेकर के यहां से क्वेश्चन बनता है। कारण यह है कि एक नदी फिट्जरॉय नाम से यहां पर भी बहती है, यहां पर भी एक नदी है, इसका भी नाम है फिट्जरॉय। तो फिट्जरॉय नाम से Australia में दो नदियां हैं। एक्चुअल में जो क्वेश्चन बनता है वो जो है कथन कारण के आधार पर होता है। कथन जो है वो कई दिए जाते हैं। पहला कथन दे दिया जाता है कि फिट्जरॉय रिवर वो ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न को चार बार कट करती है, तो एक कथन ये होता है। दूसरा ये होता है कि अपने ईस्ट और वेस्ट दोनों किनारों पर डेल्टा बनाती है, तो इसको लेकर के थोड़ा सा कंफ्यूजन हो जाता है। जो दूसरी वाली लाइन है वो दोनों नदियों को लेकर के की जाती है और इसलिए दोनों कथन सही हो जाते हैं। जब भी ये पूछता है ना कि एक सही, दो सही, एक या दोनों सही, तो आप ये लगाएंगे कि अगर इस तरीके का क्वेश्चन आ गया तो फिट्जरॉय रिवर दोनों किनारों पर अपना डेल्टा बनाती है, इसको दिमाग में रखे रहेंगे। और फिट्जरॉय रिवर यहाँ चार बार कट करती है ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न को, मकर रेखा को चार बार कट करती है। इसकी जो दूसरी इंपॉर्टेंट नदी है वो यहाँ नीचे से निकलती है और आकर के यहाँ पर गिर जाती है। इस नदी का नाम है मरे। इस मरे की एक ट्रिब्यूटरी है डार्लिंग रिवर, डार्लिंग नदी आकर के इससे मिल जाती है और डार्लिंग खत्म हो जाती है। डार्लिंग रिवर आकर के मिलती है और डार्लिंग खत्म हो जाती है, मरे आगे की तरफ बढ़ती है, जहां पर जाकर के ये अपना डेल्टा बनाती है उसको कहा जाता है बे ऑफ इनकाउंटर, इनकाउंटर की खाड़ी, बे ऑफ इनकाउंटर, इनकाउंटर की खाड़ी में अपना डेल्टा बनाती है। गल्फ ऑफ स्पेंसर है यहाँ पर, गल्फ ऑफ स्पेंसर से ठीक ऊपर है बे ऑफ इनकाउंटर, इनकाउंटर की खाड़ी, वहीं पर ये अपना डेल्टा बनाती है। ये मरे नदी जो है Australia की सबसे लंबी नदी भी है, यानी अगर आपसे ये पूछा जाए लॉन्गेस्ट रिवर ऑफ Australia तो क्या होगा, मरे हो जाएगा। इन दोनों के बीच के जो ग्रासलैंड्स हैं जो उनको कहा जाता है रेवोरीना, और ये जो रेवोरीना एरिया है, जो रेवोरीना एरिया है, ये एरिया मैरिनो शिप के लिए जाना जाता है, मैरिनो भेड़ों के लिए जाना जाता है, वीट प्रोडक्शन के लिए जाना जाता है, गेहूं के उत्पादन के लिए जाना जाता है। यहाँ एक नदी और है जो इधर से बहती हुई आती है, यहाँ आकर के ऐसे गिर जाती है। इस नदी का नाम है एवॉन। एवॉन नदी का जो पूरा पूरा एरिया है वो पूरा का पूरा एरिया मॉइस्चरस एरिया है, और इसीलिए जो ये प्लेटू है, इस वाले एरिया का जो पठारी एरिया है इसको ह्यूमिड प्लेटू कहा जाता है, आर्द्र पठार कहा जाता है। यानी और यहाँ पर इसका एक बहुत फेमस शहर भी है पर्थ। इस पर्टिकुलर एरिया में इसका बहुत फेमस शहर है पर्थ। यानी अगर आपसे ये पूछा जाए कि पर्थ का एरिया ह्यूमिड क्यों है तो एवॉन रिवर के कारण। यहाँ पर एक पर्टिकुलर विंड फ्लो करती है, उस विंड का नाम है doctor or Fremantle wind, doctor या फ्रीमेंटल हवा कहते हैं, doctor or Fremantle wind, doctor या फ्रीमेंटल हवा कहते हैं। ऐसा क्यों कहते हैं? क्योंकि जब यहाँ पर जो मौसम है ना मॉइस्चरस रहता है, बहुत नमी वाला मौसम रहता है, और नमी के कारण होता क्या है, यहाँ पर बहुत सारी बीमारियां पनपती हैं, और बीमारियों से क्या होता है, इन्फेंट प्रभावित होते हैं। जैसे ये हवा चलती है पूरे के पूरे मॉइस्चर्स को एब्जॉर्ब कर जाती है, पूरी नमी को सोख जाती है।
जैसे ही मॉइस्चर खत्म हो गया, नमी खत्म हो गई, तो कीटाणु खत्म, कीटाणु खत्म तो बीमारियां खत्म। बीमारियों को कौन खत्म करता है? डॉक्टर। इसीलिए इसका नाम डॉक्टर विंड, ठीक। और जैसे ही बीमारियां खत्म होती हैं लोग मेंटली फ्री हो जाते हैं, इसीलिए इसका एक और नाम है फ्री मेंटल विंड। खास बात जानिए, पर्थ यहाँ का एक बड़ा पोर्ट है। इसके पोर्ट के ट्रांसपोर्टेशन में बहुत ज़्यादा बढ़ोतरी हो गई, बहुत ज़्यादा इंक्रीमेंट हुआ इसके ट्रांसपोर्टेशन में, बहुत बिजी ट्रांसपोर्ट हो गया और इसीलिए इसके भार को कम करने के लिए इससे सटा हुआ एक सब्सिडरी पोर्ट बनाया गया, सहायक बंदरगाह बनाया गया और उस सब्सिडरी पोर्ट का भी नाम रखा गया फ्रीमेंटल। यानी यहाँ पर फ्रीमेंटल नाम से एक पोर्ट भी है जो कि सब्सिडरी पोर्ट ऑफ पर्थ है, पर्थ का सहायक बंदरगाह है, ठीक। ये यहाँ के मेन मेन रिवर, तीन मेन रिवर मैंने आपको बताया, फिट्जरॉय, मरे और एवॉन। ये तीन मेन रिवर आपको एम्फेसाइज करनी है चीज़ों को जो Australia में इस समय जो इम्पोर्टेंट <coughs> टॉपिक्स में चल रहे हैं वो ये तीन रिवर हैं। अगर हम बात करें तो ये वाला हिस्सा Australia का आप देखिए, ऐसा लगता है कि जैसे रोटी के टुकड़े को किसी ने काटा हो, ऐसा लग रहा है। और इसको एक स्पेसिफिक टर्म भी दिया जाता है, ग्रेट ऑस्ट्रेलियन बाइट। इसको एक स्पेसिफिक टर्म दिया जाता है, ग्रेट ऑस्ट्रेलियन बाइट। इसके ऊपर एक पूरा का पूरा प्लेन यहां से यहां तक फैला हुआ है, एक मैदान फैला हुआ है। इस मैदान का नाम है नल्लारबोर का मैदान, नल्लारबोर प्लेन कहा जाता है, नल्लारबोर का मैदान। इस नल्लारबोर के मैदान में एक हवा चलती है, उस हवा का नाम है ब्रिक फील्डर। ब्रिक फील्डर ये हवा चलती है नल्लारबोर के मैदानों पर। ब्रिक फील्डर हवा चलती है, कहाँ चलती है? तो नल्लारबोर के मैदानों पर चलती है। इसको <coughs> ब्रिक फील्डर इसलिए कहा जाता है क्योंकि जब ये हवाएं चलती हैं तो इन मैदानों में ब्रिक्स यानी ईंट की खेती, फील्ड खेती बहुत तेज़ी से होती है, ईंटें बहुत तेज़ी से सूखती हैं और ईंटों को बनाने के लिए अच्छी हवा माने जाने के कारण जो है वो ये पूरा का पूरा जो है नल्लारबोर प्लेन ब्रिक फील्डर हवाओं के लिए जाना जाता है। यहाँ से यहाँ तक जो मैदान फैला हुआ है, ये जो प्लेन वाला एरिया है, इसको कहा जाता है ग्रेट आर्टिजियन बेसिन, महान आर्टिजियन घाटी। ग्रेट आर्टिजियन बेसिन कहा जाता है इस वाले एरिया को, महान आर्टिजियन घाटी कहा जाता है। ग्रेट आर्टिजियन बेसिन वाला जो एरिया है ये अपने आर्टिजियन वेल यानी बुम्ब कुओं के लिए जाना जाता है। ग्रेट आर्टिजियन वेल या बुम्ब कुएं क्या चीजें हैं उनको समझिए। इनको समझने के लिए अगर हम देखें तो जैसे होता क्या है कि जो अंडरग्राउंड वाटर है, ये जो अंडरग्राउंड वाटर है ना, वो बिल्कुल सरफेस के पास तक आ जाता है। अंडरग्राउंड वाटर सरफेस के पास तक आ जाता है तो ये क्या करता है, सरफेस को गलाता रहता है, इसको ये डिसॉल्व करता रहता है। डिसॉल्व करते करते क्या करता है, इसको तोड़ते हुए बुम्ब की आवाज के साथ बाहर आ जाता है। इसीलिए इसको कहा जाता है बुम्ब कुएं, उत्सुत कुएं। ठीक, जनरली इसका जो यूपीएससी अनुवाद करता है वो बुम्ब कुएं करता है। बहुत सारी गाइडो गाइड बुकों में इसको उत्सुत लिख दिया गया है। हालांकि जब यूपीएससी क्वेश्चन पूछा था हिंदी मीडियम के छात्रों के लिए दिक्कत ये कर दिया था, इंग्लिश में तो आर्टिजियन ही लिखता है, लेकिन हिंदी मीडियम के छात्रों के लिए दिक्कत हो गई क्योंकि वो बुम्ब और उत्सुत को अलग अलग कर दिया था, उसने ऑब्लिक नहीं किया था। और बहुत सारे छात्र जो है जो गाइड बुक्स वगैरह को पढ़े थे उन्होंने उत्सुत लगा दिया। एक्चुअल अनुवाद इसका जो है यूपीएससी करता है बुम्ब कुएं, और ये आंसर सही माना जाता है, आप उत्सुत नहीं लगाएंगे। यहाँ की लोकल लैंग्वेज में, इंडिया की लोकल लैंग्वेज में अगर हम इसको एक्सप्लेन करें, भारत की लोकल लैंग्वेज में अगर आपको इसको समझाएं तो इसको आप पाताल तोड़ कुएं भी मान सकते हैं। कुआं पाताल तोड़ के बाहर आ गया, एक पाताल तोड़ कुएं भी इसको हम मान सकते हैं। ठीक है, एक खास बात, Australia के जो सारे के सारे मैदान हैं इनको एक स्पेसिफिक टर्म दिया जाता है। कंबाइंडली सारे के सारे मैदानों को सम्मिलित रूप से डाउन्स का प्लेन कहा जाता है। डाउन्स मतलब निचली भूमि का मैदान कहा जाता है, डाउन्स का प्लेन कहा जाता है। डाउन्स के प्लेन के बारे में जो क्वेश्चंस पुटअप किए जाते हैं वो ग्रासलैंड्स हैं, कैसे हैं और इनकी लोकल टर्मिनोलॉजीज क्या हैं वो पूछे जाते हैं। डाउन्स का मैदान, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि Australia वीट प्रोडक्शन और मैरीनो शिप के लिए जाना जाता है, गेहूं के उत्पादन और मैरीनो भेड़ के लिए जाना जाता है। तो जो डाउन्स का मैदान है ये वीट प्रोडक्शन और जो है मैरीनो भेड़ के लिए जाना जाता है। ठीक, इसको लोकल लैंग्वेज में कहा जाता है park land of Australia, Australia की पार्क भूमि भी कहा जाता है। ऐसा इसलिए कहा जाता है क्योंकि इन मैदानों की अगर हम रफ डायग्राम को लेकर के देखें तो इन मैदानों में पेड़, घासें, पेड़, घासें, पेड़, घासें, ऐसे हैं ये मैदान। तो दूर से देखने पर ये कैसा लगेगा, पार्क के जैसा लगेगा। इसीलिए इन मैदान को हम क्या कहते हैं, इन प्लेन्स को पार्क लैंड ऑफ Australia कहा जाता है, Australia की पार्क भूमि कहा जाता है, पार्क लैंड ऑफ Australia कहा जाता है। ठीक है, Ranganath ji, I will explain each and everything in English uh, in a summarized pattern too. Uh, don't bother about that. I will summarize that uh, particular whole the things in a particular your uh, required language uh, in a both medium. Don't bother about uh, medium.
यहाँ पर जो एनिमल रियरर है, जो डाउन्स के प्लेन्स के एनिमल रियरर हैं, जो चरवाहे हैं, उनको एक स्पेसिफिक टर्म दिया जाता है, जैकारू कहा जाता है। जो यहाँ के चरवाहे हैं उनको जैकारू कहा जाता है। अब ये जैकारू क्यों कहा जाता है वो समझिए। एक्चुअली क्या है ना कि ये हजारों की संख्या में जानवरों को चराते हैं। अब हजारों की संख्या में ये जानवरों को चराएंगे तो क्या होगा कि पैदल तो उनको कवर नहीं कर पाएंगे, बाई फुट कवर करने में उनको बहुत टाइम लगेगा। तो वो क्या करते हैं, घोड़े पर बैठ करके चराते हैं। और घोड़े पर बैठने वालों को एक टर्म दिया जाता है जॉकी। और जॉकी जो कि जिन मैदानों में उन जानवरों को चराते हैं उन मैदानों में पाए जाते हैं कंगारू, ठीक। और इसीलिए उनका नाम क्या हो गया, जकारू। जॉकी जो कंगारू वाले मैदानों में चराते हैं वो नाम क्या हो गए, कंगारू, ठीक। आह, योगेश पांडे जी, टू आवर्स की क्लास है, टू आवर्स तक आपकी क्लास कंटिन्यू रहेगी, हाँ ठीक। Daily two hours, nine fifteen to eleven fifteen, two hours की क्लास। कोशिश करेंगे कि उसमें मैप के थ्रू सारी चीज़ें कवर करें, ठीक। यहाँ के प्लेसेस की बात करें, यहाँ के स्थानों की बात करें कि क्या-क्या प्लेस है यहाँ के इंपॉर्टेंट, उनको देख लेते हैं। तो इनके मेन मेन शहर तो ट्रिक से याद कर लीजिए, बीएससी, एमए, पीएचडी, ये मेन मेन शहर है। ब्रिस्बेन यहाँ पर है, ब्रिस्बेन, एस से सिडनी यहाँ पर है, यहाँ पर सी से कैनबेरा है, यहाँ एम से मेलबोर्न है, यहाँ ए से एडिलेड है, पी से पर्थ यहाँ पर है, एच से होबार्ट तस्मानिया में है, और डी से डार्विन यहाँ पर है। तो बीएससी एमए हम आर्डर में करते हैं, तो बीएससी एमए शहर ये जो है आर्डर में है, और पीएचडी के लिए दौड़ भाग करनी पड़ती, तो पी यहाँ पर पर्थ, एच यहाँ पर होबार्ट और डी से डार्विन यहाँ पर। खास बात समझिए, ब्रिस्बेन अपने स्पेसिफिक इप्सविक कोयला एरिया क्षेत्र के लिए जाना जाता है। इप्सविक कोल एरिया यहाँ का इंपॉर्टेंट है, इप्सविक कोल एरिया ये जो है ब्रिस्बेन में है।
इप्सविक कोयला क्षेत्र इसके लिए जाना जाता है। सिडनी से लेकर के पर्थ तक एक रेलवे लाइन बिछाई गई है जो कि मेन मेन शहरों को कवर करती हुई आती है। और चूंकि ये सिडनी से लेकर के पर्थ तक जो है है और पूरे के पूरे Australia महाद्वीप को क्या कर रही है, पार कर जा रही है, इसीलिए इसको कहा जाता है trans Australian railway, trans Australian rail मार्ग, ट्रांस ऑस्ट्रेलियन रेलवे कहा जाता है, ट्रांस ऑस्ट्रेलियन रेल मार्ग कहा जाता है। ठीक, इसके अलावा कुछ एक शहर आजकल न्यूज में हैं और भिन्न भिन्न कारणों से वो न्यूज में आए और इस वजह से आपके इस साल के एग्जाम के लिए वो इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर एक शहर है वीपा, केप यॉर्क पेनिनसुला में एक शहर पाया जाता है वीपा। ये बॉक्साइट के प्रोडक्शन के लिए जाना जाता है और हमारी एक कंपनी है Bharat aluminium company limited, Balco. Balco ने जो है वो यहाँ पर अपना प्लांट लगाने के लिए ऑस्ट्रेलियन गवर्नमेंट के साथ समझौता किया है, इसलिए वीपा शहर वो चर्चा में है। ये ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन के ऊपर यहाँ पर एक शहर है जो कि एलाइस स्प्रिंग नाम से जाना जाता है। ये जो एलाइस स्प्रिंग शहर है ये यहाँ का ऑयल प्रोड्यूसिंग सिटी है। ऑयल और नेचुरल गैस के लिए जाना जाता है, तेल और प्राकृतिक गैस के लिए जाना जाता है। ब्रिस्बेन से ही बगल में एक शहर है, अचानक से 2018 में चर्चा में आया, Gold Coast City. Gold Coast City ये क्वींसलैंड का जो है एरिया है, गोल्ड कोस्ट सिटी यहाँ का एक प्रोविंस है क्वींसलैंड, क्वींसलैंड प्रोविंस का एरिया है गोल्ड कोस्ट सिटी। यहीं पर जो हमारे 2018 के कॉमनवेल्थ गेम हुए, 2018 के जो राष्ट्रमंडल खेल खेले गए वो गोल्ड कोस्ट सिटी में ऑर्गेनाइज किए गए। क्वींसलैंड का एरिया गोल्ड कोस्ट सिटी, इसलिए गोल्ड कोस्ट सिटी चर्चा में आया। यहाँ दो शहर हैं, एक आगे की तरफ शहर है, इसका नाम है कालगुर्ली बोल्डर, कालगुर्ली बोल्डर, और पीछे की तरफ एक शहर है यहाँ पर, इसका नाम है कूलगार्डी। कालगुर्ली बोल्डर और कूलगार्डी ये दोनों शहर जो है गोल्ड प्रोडक्शन के लिए जाने जाते हैं, स्वर्ण उत्पादन के लिए जाने जाते हैं, सोने के उत्पादन के लिए जाने जाते हैं। Australia के बारे में एक खास बात जान लीजिए, Australia दुनिया का इकलौता ऐसा कंट्री है जिस पर एक भी एक्टिव वोल्केनो नहीं है, एक भी जो है, ठीक समझ में आया, एक भी जो है यहाँ पर एक्टिव वोल्केनो नहीं है, एक भी सक्रिय ज्वालामुखी नहीं है। यानी आपसे ये प्रश्न पूछा जाए कि जो कौन सा ऐसा कंट्री है जिसमें एक भी एक्टिव वोल्केनो नहीं है या कॉन्टिनेंट, तो आंसर क्या होगा आपका, Australia हो जाएगा। ठीक, यहाँ पर एक भी एक्टिव वोल्केनो नहीं है, एक भी सक्रिय ज्वालामुखी नहीं है। Let the summarise to hold the things here.
Initially, uh, when Australia was discovered by Tasman, uh, he named it Terra Incognita. But uh, later on, uh, Britishers Flinders named it Australia. And uh, the mainland of Australia was discovered by Gibson, who reached here, and uh, that particular area is named as Gibson Desert. If uh, we talk about the mountain ranges of uh, Australia, then there is a some important mountain range which is a Great Dividing Mountain Range. It is the fourth longest mountain range of the earth. Uh, here the highest peak of Australia, Kosciuszko, situated on that particular mountain. Kosciuszko, the height of Kosciuszko is triple two eight meter, बाईस सौ अट्ठाईस meter. The actual height of uh, Kosciuszko is that. And uh, some imp other important uh, mountain ranges are Selwyn mountain range, Hamersley mountain range, Herschel mountain range, Victoria mountain range and Darling mountain range. Uh, जब मैं डार्लिंग माउंटेन रेंज के बारे में बता रहा था तो कई सारे लोगों ने ये कहा कि डार्लिंग नाम से रिवर है, बिल्कुल है, डार्लिंग नाम से एक माउंटेन रेंज इधर, रिवर इधर, दोनों अपोजिट डायरेक्शन में है, ठीक। तो इसको दिमाग में रखे रहिएगा। <coughs> यहाँ दो माउंटेन रेंज है, मैकडोनल्ड और मस्ग्रेव, ये दोनों यूरेनियम के प्रोडक्शन के लिए जानी जाती हैं। Both mountain range are famous for uranium production, ठीक। Pampas is not in Australia, Deepak ji, it is situated in South America, in Argentina. Yeah. नहीं नहीं, आ, रोशन जी, सारे कॉन्टिनेंट कराए जाएंगे, ऐसे ही सारे के सारे कॉन्टिनेंट कराए जाएंगे, not the important one. Whole, uh, we cover whole the world and uh, obviously the Indian scenario too. ठीक, ये सारी चीज़ें हम कवर करते हैं, चीज़ों को देखते हैं, ठीक। ये पूरा का पूरा यहाँ के जो है, हम अगर बात करें तो यहाँ के प्लेटूज की बात करें जो कि टेबल लैंड टाइप के है, समतल है, बकलैंड टेबल लैंड, फिर इसके बाद Barkly table land, Arnhem land. Arnhem land जो है ये आपके लिए इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाती है क्योंकि इसको जनरली इंफेसाइज किया जाता है एलियंस के सोर्स के लिए इंफेसाइज किया जाता है। जब भी एलियंस के ऊपर कभी भी कार्यक्रम दिखाया जाता है तो एक मिनट पहले हमको बता दीजिएगा, एक जब खत्म करना हो, समराइज करना हो तो हमको तो आर्नहेम लैंड में एक रॉक है उल्लुरु। इस रॉक की अगर हम बात करें उल्लुरु, इसको आप लोग इंटरनेट पर थोड़ा सा चेक कर लीजिएगा। उल्लुरु रॉक को जब भी एलियंस के ऊपर डिस्कवरी या हिस्ट्री चैनल पर कार्यक्रम दिखाया जाता तो उल्लुरु रॉक को जरूर दिखाया जाता है। आर्नहेम लैंड में पाई जाती है। उल्लुरु रॉक को आप इंटरनेट पर चेक करेंगे, बड़ा ही इंटरेस्टिंग फैक्ट मिलेगा। इसके बारे में थोड़ा सा हम कमेंट में भी कुछ लोगों से जानना चाहेंगे। इसमें जो स्टूडेंट्स दिख रहे हैं, जो एक्टिवेट है, उनसे जानना चाहेंगे कि क्या चीज़ है उसके बारे में, ठीक है। और बाकी जो चीज़ें बात करें किम्बरले प्लेटू के, मैंने बताया है कि किम्बरले प्लेटू यहाँ पर है, लेकिन किम्बरले प्लेस वो कहाँ पर है, तो वो जो है पड़ा हुआ है आपका साउथ अफ्रीका में। ये यहाँ के माउंटेन रेंजेस प्लेटूज की बात हो गई। यहाँ के ग्रासलैंड्स की बात करें तो ग्रासलैंड्स जो है अलग अलग तरीके से बाइफर्केट है। यहाँ पर ग्रेट आर्टिजियन बेसिन का एरिया है ग्रासलैंड्स का। इसके अलावा मरे और डार्लिंग के बीच का जो ग्रासलैंड्स है उसको रेवोरीना के नाम से जाना जाता है। नल्लारबोर का प्लेन है जो कि ग्रेट ऑस्ट्रेलियन बाइट के ठीक ऊपर स्थित है। इसमें एक स्पेसिफिक हवा चलती है, थोड़ी देर पहले मैंने बताया था। Can you wrote the name of that particular wind in comment. ठीक, नल्लारबोर प्लेन में कौन कौन सी हवा चलती है, please wrote that name of that particular wind in comment. फिर यहाँ के रिवर्स की बात करें तो फिट्जरॉय रिवर, फिट्जरॉय नाम से दो नदियां मैंने बताई, एक इधर भी है और एक यहाँ। फिट्जरॉय रिवर की एक खास विशेषता है, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन को, मकर रेखा को चार बार काटती है, ठीक। और यहाँ अगर हम बात करें तो एक रिवर है एवॉन, इसमें डॉक्टर या फ्रीमेंटल विंड चलती है। फ्रीमेंटल नाम से यहाँ पर एक पोर्ट भी बनाया गया है, it is a subsidiary port of Perth, Perth का सहायक बंदरगाह है। ये तो यहाँ के जो है रिवर्स के बारे में हो गया। लेक्स की बात करें तो आयर लेक है यहाँ पर, it is Eyre Lake. Eyre Lake is the deepest point of Australia, it is the deepest point of Australia. Australia का सबसे निचला बिंदु है आयर झील। डिसअपॉइंटमेंट लेक है यहाँ पर, डिसअपॉइंटमेंट झील है। ये डिसअपॉइंटमेंट लेक जो है ये इसको नाम इसलिए दिया गया क्योंकि ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन इसको बीच से डिसअपॉइंट कर देती है, इसलिए इसको नाम दिया गया डिसअपॉइंटमेंट लेक, डिसअपॉइंटमेंट झील। यहाँ के डेजर्ट्स की बात करें तो इसका मैक्सिमम एरिया डेजर्ट है। यहाँ के मेन मेन डेजर्ट हैं Great Sandy, Gibson, Victoria, Tanami, Simpson और Stuart Stony desert. These are the main deserts of Australia which covered more than 70% of Australia, land of Australia. Uh, therefore the Australia is known as land of thirst. Australia को प्यासी भूमि का देश कहा जाता है, लैंड ऑफ थर्स्ट कहा जाता है, ठीक।
इसके अलावा बात करते हैं यहाँ के जो प्लेन्स हैं उनके कंबाइंड नेम की बात करें तो उनको डाउन्स का प्लेन कहा जाता है। It is also known as park land of Australia because it look like park. Important places of Australia की अगर हम बात करें, ट्रिक से याद करें तो B S C, M A, P H D ये मेन मेन शहर Australia के कवर हो जाते हैं। बी से ब्रिस्बेन, इप्सविक कोल एरिया के लिए जाना जाता है। Sydney is the largest city of Australia, Australia का सबसे बड़ा शहर है। और a railway line from Sydney to Perth, from here to here a railway line was constructed by Australian government. Australia की सरकार द्वारा एक रेलवे लाइन बनाई गई जो सिडनी से पर्थ तक जाती है। चूंकि Australia के पूरे के पूरे हिस्से को पार कर जाती है, that is known as trans Australian railway, trans Australian rail मार्ग कहते हैं। ठीक, इसके अलावा जो है अगर हम बात करें तो सी से कैनबेरा है, इसका यूनियन टेरिटरी भी है और कैपिटल भी है। कैपिटल और यूनियन टेरिटरी है कैनबेरा। इसके अलावा फिर मेलबोर्न, मेलबोर्न अपने क्रिकेट स्टेडियम्स के लिए जाना जाता है। एडिलेड, ये क्वीन एडिलेड के नाम पर रखा गया, इंग्लैंड की महारानी हुआ करती थी कभी क्वीन एडिलेड, उनके नाम पर रखा गया एडिलेड शहर का नाम। पी से पर्थ है, पर्थ के बारे में मैंने बता ही दिया, एवॉन नदी के किनारे है। अक्सर पूछा जाता है पर्थ किस नदी के किनारे है, तो एवॉन नदी के किनारे। ह्यूमिड प्लेटू है और डॉक्टर या फ्रीमेंटल विंड के लिए जाना जाता है। इसके अलावा ये एक बड़ा पोर्ट है और ये पोर्ट इतना ज़्यादा बिजी हो गया कि इसके लिए एक सब्सिडरी पोर्ट बनाना पड़ा जिसका नाम फ्रीमेंटल है। तस्मानिया जो यूनियन टेरिटरी है इसका, ये बास स्ट्रेट से अलग होता है। यहाँ का एक शहर है होबार्ट, जो एप्पल प्रोडक्शन के लिए जाना जाता है। होबार्ट शहर जो है वो जो है जाना जाता है एप्पल प्रोडक्शन के लिए, ये पूरा का पूरा सेब के उत्पादन के लिए जाना जाता है। डी से डार्विन है, डार्विन, डार्विन शहर इसको एंट्री गेट ऑफ Australia कहते हैं। ऐसा इसलिए कहते हैं जैसे अंग्रेजों ने मुंबई में एक गेट बनाया, आ, एक गेट बनाया, इसीलिए मुंबई को क्या कहते हैं, एंट्री गेट ऑफ, ठीक है, जैसे हम एंट्री गेट ऑफ इंडिया जो है मुंबई को कहते हैं, ऐसे ही डार्विन में एक गेट बनाया अंग्रेजों ने और इसीलिए डार्विन को हम क्या कहते हैं, एंट्री गेट ऑफ Australia कहते हैं, Australia का प्रवेश द्वार कहते हैं। यहाँ अगर हम बात करें तो जो करंट में चर्चा में सिटी है वीपा बॉक्साइट यानी एल्यूमिनियम के प्रोडक्शन के लिए। बॉक्साइट क्या है, एल्यूमिनियम का ओर है, बॉक्साइट के प्रोडक्शन के लिए जाना जाता है वीपा। और यहाँ पर बाल्को ने, भारत एल्यूमिनियम कंपनी लिमिटेड ने अपना प्लांट लगाने के लिए ऑस्ट्रेलियन गवर्नमेंट से समझौता किया। करंट में ये चर्चा में है। करंट में एक शहर और चर्चा में आया, Gold Coast city. Gold Coast city यहाँ पर कॉमनवेल्थ गेम ऑर्गेनाइज किए गए, क्वींसलैंड प्रोविंस का इसका हिस्सा है ये, और 2018 कॉमनवेल्थ गेम यहाँ पर ऑर्गेनाइज किए गए। इसके अलावा अगर हम बात करें तो एलिस स्प्रिंग ये अचानक से न्यूज़ में आया क्योंकि ये तेल के कुओं के लिए जाना जाता है, ऑयल स्प्रिंग्स के लिए जाना जाता है, तेल के कुओं के लिए, ऑयल और नेचुरल गैस के लिए ये बड़ा ही जो है पॉपुलर एरिया है। खास बात कालगुर्ली बोल्डर और कूलगार्डी, ये दो प्लेसेस ऐसे हैं जो यहाँ पर गोल्ड प्रोडक्शन के लिए जाने जाते हैं। Australia के बारे में एक और खास बात जान लीजिए, एक कॉन्जुगेट मेटल के लिए भी काफी इंपॉर्टेंट है। कॉन्जुगेट मेटल का मतलब होता है पृथ्वी पर तीन ऐसी मेटल हैं, कॉपर, सिल्वर और जिंक। कॉपर, सिल्वर और जिंक, इनको कॉन्जुगेट मेटल कहा जाता है। पृथ्वी पर जब भी पाई जाएंगी तीनों एक साथ पाई जाएंगी, इसीलिए इनको कॉन्जुगेट मेटल कहा जाता है, संयुक्त धातुएं कहा जाता है। और अगर आप किसी एक की भी माइन को वर्ल्ड में कहीं पर भी याद करते हैं तो आप दिमाग में रखिए आपको तीन माइंस याद हो जाएंगी। यानी अगर आपको जिंक, सिल्वर या कॉपर किसी एक की भी माइन याद है, या जिंक का एरिया याद है, कॉपर का एरिया याद है, तो आपको पूरा का पूरा जो है याद हो जाएगा। यहां पर एक पर्टिकुलर, यहां इस पर्टिकुलर एरिया में एक माउंटेन है, इस माउंटेन का नाम है माउंट ईसा। माउंट ईसा वाला जो एरिया है वो कॉन्जुगेट मेटल के लिए वर्ल्ड लेवल पर जाना जाता है। भारत में कॉन्जुगेट मेटल के कौन-कौन से एरिया हैं, जरा, आ, उसको आप लोगों को पोस्ट कमेंट में मैं देखना चाहूँगा। मैंने शुरुआती दौर में आपसे एक क्वेश्चन पूछा था कि भारत में यूरेनियम के लिए कौन-कौन सा एरिया है, कुछ कमेंट आए हैं, आ, उनमें केवल जादूगोड़ा झारखंड की बात की गई, जादूगोड़ा झारखंड के अलावा ललितपुर की बात की गई। आ, आंध्र प्रदेश का एक एरिया है थुमालापल्ली, थुमालापल्ली में ऐसा माना जा रहा है कि जितना अनुमान किया गया है आंध्र प्रदेश के थुमालापल्ली को अगर हम कवरअप लें तो जो है इंडिया अगर जितना हम, अ, प्रपोज्ड वे में हमने जो है किया हुआ है, अगर वो पूरा का पूरा हमको मिल जाता है तो थुमालापल्ली की वजह से रिजर्व में हम Australia को पीछे छोड़ते हुए यूरेनियम रिजर्व में वर्ल्ड में टॉप पर आ जाएंगे। थोरियम रिजर्व में तो हम ऑलरेडी टॉप पर हैं। तो it's all about Australia and New Zealand and Antarctic. We will discuss in further classes Africa and other continent too. Thank you.